हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आप सभी का स्वागत है पीडब्ल्यू के इस प्लेटफॉर्म पे। मैं आपका टीचर, आपका दोस्त, आपके फिजिक्स का, आपके नीट का हमसफर जगजोत सर। सो स्टूडेंट्स, आज हम लोग इस सफर में पहुँच चुके हैं लेक्चर नंबर फाइव, यकीन 5.0 में। सो स्टूडेंट्स, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए, किसी भी लक्ष्य को पाने के लिए सबसे ज़रूरी है आपका अपने ऊपर विश्वास, अपने टीचर पे, अपने गुरु पे, ठीक है। इन सभी चीज़ों पे अगर आप विश्वास रखते हैं तो सफलता आपके कदम चूम ही लेती है। तो सबसे ज़रूरी ये है कि आप घबराएँ ना, पैनिक ना हो और शुरू से लेके लास्ट तक इस जर्नी को, इस सफ़र को बहुत अच्छे से एंजॉय करें, ठीक है। अब तो आप लोग जानते ही हैं कि हम लोग काफ़ी आगे पहुँच चुके हैं इस सफ़र में। हम आज लेक्चर नंबर फाइव कर रहे हैं। ये मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड है। हम लोगों ने मैकेनिक्स काफ़ी हद तक कंप्लीट कर ली है। हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही मुश्किल चैप्टर्स को पार कर लिया है। रोटेशनल मैकेनिक्स, हम लोगों ने Newton's law of motion, friction को हम लोग कवर कर चुके हैं, वर्क पावर एनर्जी कवर कर चुके हैं, मोस्ट ऑफ द चीज़ें हम लोग कवर कर चुके हैं। इस सफ़र में काफ़ी आगे बढ़ चुके हैं। हम लोगों को बीच-बीच में जो ज़रूरी काम है वो ये कर लेना चाहिए, प्रीवियस कभी-कभी लेक्चर्स को उठा लेना चाहिए, कभी-कभी नहीं, एक टाइम टेबल, एक प्रॉपर स्केड्यूल बना के ही मुझे लगता है उसको उठा लेना चाहिए और बीच-बीच में उनके क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए, राइट। सिंस क्योंकि हम लोग ये, अ, अ, जितने भी चैप्टर्स पढ़ रहे हैं, ये हम लोग, अ, मोस्टली स्टूडेंट्स जो मैं देख रहा हूँ मेरे सामने जो भी ये लेक्चर्स देखते हैं वो ड्रॉपर कैटेगरी के हैं। हाँ, कुछ बच्चे ट्वेल्थ के भी होंगे जो ये लेक्चर्स देख रहे होंगे, इसमें कोई, अ, हर्ज नहीं है, बट मोस्टली स्टूडेंट्स ड्रॉपर या ट्वेल्थ के हैं, तो उन लोगों ने ये टॉपिक्स पहले कभी ना कभी पढ़े ज़रूर होते हैं, पर कहीं ना कहीं हम उनको भूल जाते हैं, पर फिर भी हम लोगों को कुछ कुछ हिस्सा उसका याद रहता है। सो हम लोग ये ज़रूर याद रखें कि कुछ भी पढ़ लें, कुछ भी कर लें, कभी ना कभी तो वो दिमाग से मिट ही जाएगा। हम उसे मिटने ना दें, क्योंकि ये मौका हमारे लिए ऐसा होना चाहिए जिसको हम अच्छे से यूटिलाइज कर सकें, जिसको हम अच्छे से आ, क्या कह सकते हैं, अपनी मंजिल में जो आने वाली ये कठिनाई है ना, इसको दूर कर सकें, इसको बहुत अच्छे से हम लोग इस्तेमाल करेंगे। जो आज हम पढ़ रहे हैं ये बहुत काम आने वाला है। रोज़ जो आप लेक्चर देख रहे हैं बहुत काम की चीज़ है। लेक्चर को कंप्लीट करना, उसके बाद उसके नोट्स को रिवाइज करना सबसे ज़रूरी काम है। अगर आप नोट्स रिवाइज करते जा रहे हैं, क्वेश्चंस को रिवाइज करते जा रहे हैं, लेक्चर खत्म होता है उसके बाद आप लोग खुद क्वेश्चंस लगाते हैं, आप खुद बैठते हैं, अपने नोट्स ओपन करते हैं, जितने क्वेश्चंस क्लास में कराए जाते हैं खुद अटेम्प्ट करते हैं, तो वैसे भी सब कुछ आप लोगों के लिए आसान हो जाएगा, ठीक है ना। पर इस सफ़र को एंजॉय ज़रूर करें, बिल्कुल नर्वस ना हो, कहीं भी घबराएँ ना, अपने ऊपर बिल्कुल भी आ, क्या कहते हैं ना, अ, शक ना करें अपने आप पे, अपने काम हमेशा ईमानदारी से करो, ऑनेस्टी से करो। मैं आपको बिल्कुल आश्वासन देता हूँ, मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ, आपका जो सिलेक्शन है वो कंफर्म्ड है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। ये इतना ज़्यादा मुश्किल कॉम्पिटिटिव एग्जाम नहीं है, ये सिर्फ खेल है आपकी पॉजिटिविटी का, आपकी मेंटालिटी का। आप कितना पॉजिटिव रह सकते हैं, आप कितना अच्छे से सोच सकते हैं। देखो, एक पॉजिटिव माइंड में ही पॉजिटिव थॉट्स आते हैं और पॉजिटिव थॉट्स ही आपको रियलिटी में एक पॉजिटिव लाइफ की तरफ ले जाता है। और एक डॉक्टर जो आप बनने वाले हो, ठीक है ना, एक सफ़ेद कोट जो आप पहनने वाले हो, आपसे ज़्यादा पॉजिटिविटी किसी की लाइफ में और कोई नहीं घोल सकता। तो अगर आप कुछ ऐसा करने जा रहे हैं, आने वाला सफ़र जो आप लोगों का है वो बिल्कुल आसान नहीं है, उसमें बहुत कठिनाई है, बट हाँ, उस कठिनाई को पार करके आप दूसरों की ज़िंदगी को आसान कर देंगे। आप लोगों की वजह से ही लोग खुल के सांस ले पाएँगे, उनको डर नहीं रहेगा यार, उन्हें पता होगा हमारे इंडिया में इतने बढ़िया डॉक्टर्स बैठे हैं, हमें डरना क्या। सो आप लोग ही हमारा फ्यूचर है, हमारे देश का भविष्य है। तो आप लोग अगर घबरा गए तो फिर कैसे चलेगा। सो आप लोगों को बिल्कुल नर्वस नहीं होना है। आप लोगों की मदद के लिए हमारी यहाँ पूरी टीम है, मैं हूँ, और हम हमेशा यही कोशिश करते हैं कि आप लोगों को बहुत हंड्रेड परसेंट अपनी तरफ से पूरे एफर्ट्स देते हैं, ज़्यादा ही एफर्ट्स देते हैं कि आप लोगों को सब कुछ पढ़ा दिया जाए, सब कुछ करा दिया जाए, ठीक है। सो इसी विश्वास के साथ, इस पॉजिटिव नोट के साथ आज का ये लेक्चर मैं शुरू करने वाला हूँ। प्रीवियस लेक्चर में क्या किया था हम लोगों ने, अगर आपको याद हो, प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने टर्मिनल वेलोसिटी टॉपिक को स्टार्ट किया था, है ना। टर्मिनल वेलोसिटी को स्टार्ट करने से पहले हमने स्टोक्स लॉ पढ़ा था। स्टोक्स लॉ क्या था उसको समझने के लिए हम लोगों ने विस्कोसिटी को समझा था। हमने फ्लूइड के फ्रिक्शन के बारे में एक्चुअली चर्चा की थी। फ्लूइड का फ्रिक्शन दूसरे फ्रिक्शन से थोड़ा सा अलग है। कैसे अलग है? इससे पहले कभी आप फ्रिक्शन फोर्स में ये नहीं देखते थे कि फ्रिक्शन फोर्स स्पीड पे डिपेंड करता हो, पर फ्रिक्शन फोर्स स्पीड पे डिपेंड करता है। जितना तेज मूव कर रहे, यहाँ पे फ्लूइड का फ्रिक्शन कह रहा हूं मैं, नॉर्मल फ्रिक्शन नहीं, नॉर्मल फ्रिक्शन नहीं करता था जो हम लोग इससे पहले न्यूटन्स लॉ में कहते थे, ऑब्जेक्ट चल रहा है तो फ्रिक्शन का वेलोसिटी कुछ लेना देना नहीं है। दो फ्रिक्शन पढ़ते थे, स्टैटिक और काइनेटिक, बट फ्लूइड में आपने देखा फ्रिक्शन वेलोसिटी पे, स्पीड पे डिपेंड करता है। ये तो आप महसूस भी करते हैं। मैं अभी यहाँ खड़ा हूँ, मुझ पर कोई एयर ड्रैग नहीं लग रहा, मुझे हवा बिल्कुल नहीं रोक रही है, पर जैसे जैसे मैं मूव करना स्टार्ट करता हूँ और एक्चुअली जब मैं भागना चालू करता हूँ तो हवा मुझे रोकती है, एक फ्रिक्शन फोर्स लगाती है, एक एयर ड्रैग लगाती है, ड्रैग कहते हैं जिसको, ठीक है ना। वो एयर ड्रैग मेरे पे लगता है जो मुझे रोकने की कोशिश करता है, यानी कि वो मुझे रेजिस्ट करता है, वो मुझे रोकने की कोशिश करता है। सो, हम लोग जानते हैं दोनों फ्रिक्शंस में फ़र्क है। एयर फ्रिक्शन यानी एयर ड्रैग या फिर विस्कस ड्रैग, जो विस्कस फोर्स हमने डिस्कस किया था, वो एरिया पे भी डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है आपकी स्पीड पे भी। जितना ज़्यादा एरिया उतना ज़्यादा ड्रैग, जितनी ज़्यादा स्पीड उतना ज़्यादा ड्रैग, ये हम लोग जानते हैं, ठीक है। सो हम लोगों ने वो फॉर्मूला पढ़ा था। स्टोक्स लॉ हमने स्फेरिकल ऑब्जेक्ट्स के लिए डिस्कस किया था। अगर कोई स्फेरिकल ऑब्जेक्ट है, वो किसी फ्लूइड में गिर रहा है, वो लिक्विड में भी गिर सकता है, सॉलिड में, सॉलिड है ना, तो वो लिक्विड में भी गिर सकता है, गैशियस में भी गिर सकता है। अगर मेरा ऑब्जेक्ट लिक्विड स्टेट में है, जैसे कि पानी की बूंदें, तो वो गैशियस मीडियम में गिर सकती है। उन दोनों पे ही हम लोगों ने पढ़ा था कि किस तरीके से फोर्स लग रहा था, ठीक है। स्टोक्स लॉ में हमने six pi r eta v, हम लोग एक बार फॉर्मूलाज को दोबारा लिख लेते हैं ताकि हम लोग भूल ना जाएँ। स्टोक्स लॉ में हम लोगों ने ये फॉर्मूला पढ़ा था six pi r eta v, ये स्टोक्स ने बताया था और ये स्फेरिकल ऑब्जेक्ट्स के लिए बताया था, तो ये स्टोक्स लॉ में हम लोगों ने डिस्कस किया था, ठीक है ना। इसके अलावा जो हमने पहले फ्रिक्शन का फॉर्मूला पढ़ा था वो हम लोग जानते हैं, वो था ईटा ए और delta v divided by delta y या डेल्टा जेड डेल्टा एक्स, जो भी आप लिखना चाहें वो आप लिख सकते हैं। एक नेगेटिव साइन आता था जो ये बताता था कि यहाँ पे जो मेरा वेलोसिटी ग्रेडियंट है वो नेगेटिव है। ये हम सब चीजें पढ़ चुके हैं, पिछले क्लास में हम लोग सब डिस्कस कर चुके हैं, ये सारी चीजें डिस्कस की थी हम लोगों ने, अच्छे से समझी थी, मुझे नहीं लगता इसमें कोई डाउट रह गया होगा। फिर हाँ, हम लोगों ने टर्मिनल स्पीड की बात की थी और हमने कहा था टर्मिनल स्पीड वो मैक्सिमम स्पीड है ऑब्जेक्ट की, वो मैक्सिमम स्पीड है, यानी कि जब हम किसी ऑब्जेक्ट को अगर हम किसी लिक्विड में फ्लूइड में डालते हैं तो इनिशियली उसका एक्सेलरेशन नीचे की तरफ है, वो हमेशा नीचे ही रहता है बट वो घटता जाता है। तो एक वक्त आता है जब उसकी स्पीड सबसे ज़्यादा हो जाती है और उसके बाद वो उस कांस्टेंट स्पीड से गिरता है। जैसे कि बरसात की भी अगर हम बात करें, बारिश की बूंदों की भी अगर आप बात करो तो भैया बादलों से जब बारिश की बूंदें भी निकलती है ना, इस तरीके से जब बूंदें निकलती हैं बारिश की, मैं मान लेता हूँ ये बारिश की बूंद है, जब ये भी निकलती है ना बेटा, तो ये पहले एमजी अपने ग्रेविटेशन फोर्स की वजह से नीचे एक्सेलरेट करती हैं। धीरे धीरे क्या होता है, धीरे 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 इसकी स्पीड बढ़ती जाती है और एक वक्त आता है जब इसकी स्पीड मैक्सिमम हो जाती है। मैक्सिमम स्पीड के दौरान इस पे जो ऊपर बॉयंसी लग रही है प्लस विस्कस ड्रैग, ये दोनों ही मिलके क्या बैलेंस कर लेते हैं, एमजी को बैलेंस कर लेते हैं। तो ये दोनों फोर्स मिलके एमजी को जब बैलेंस कर लेते हैं तो यहाँ पे ये एक टर्मिनल वेलोसिटी अटेन कर लेता है। यहाँ पे जो इस पे वेलोसिटी आ जाती है वो टर्मिनल वेलोसिटी है, ये मैक्सिमम वेलोसिटी है, इससे ज्यादा फिर इसकी स्पीड नहीं बढ़ती। ये अच्छी बात है कि ये टर्मिनल वेलोसिटी अटेन कर लेता है, नहीं तो हम नीचे खड़े हैं ये हमें बहुत तेज जाके टकराती, हम बारिश में जाना बंद कर देते भाई साहब, हमारी गाड़ियों के शीशों पे छेद हो जाते, ठीक है ना, तोड़ते हुए जाते हुए शीशों को, है ना। हम लोग बाहर निकलते हैं बारिशों में और वो हमें एकदम बुलेट की तरह लगती है। न्यूज़ आ रही होती बारिश से कई लोगों को आ, हुआ नुकसान, अभी भी होता है बट ठीक है, बट फिर भी ये बारिश की बूंदें इतनी तेज नहीं टकराती, वो ज़्यादा बारिश से नुकसान होता है, पर एक बूंद भी बहुत नुकसानदायक हो जाती अगर टर्मिनल वेलोसिटी अटेन ना होती। सो हम लोग याद रखें टर्मिनल वेलोसिटी हम लोगों के लिए तो अच्छा ही है कि अटेन होती है, नहीं तो भैया बरसात से हमें तो बहुत डर लगता, हम तो घबराते, ऐसा लगता भैया अटैक कर दिया बादलों ने हमारे ऊपर, <laughs> ठीक है। सो यस डेफिनेटली ये सब कुछ हम लोगों ने डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में। आज चर्चा करेंगे आगे। तो चर्चा शुरू करने से पहले, जैसा कि मेरा अंदाज है, मेरा तरीका है पढ़ाने का, मैं हर बार ही कोशिश करता हूं कि सबसे पहले कुछ क्वेश्चंस रखूं, तो क्वेश्चन से ही शुरुआत करूंगा आज के इस लेक्चर की। शुरू करते हैं।
जो पहला क्वेश्चन है वो यही है, बहुत आसान है। अगर आप ध्यान से देखोगे क्वेश्चन में क्या कहता है, A viscous fluid is flowing through a cylindrical tube. The velocity distribution of the fluid is best represented by the diagram. तो भाई हम लोगों ने लास्ट क्लास में एक चीज पढ़ी थी, अगर आप लोगों को याद हो। यहाँ पे हम लोगों को चार डायग्राम दिए हैं, उन डायग्राम में से एक पूछना है। वैसे तो एक डायग्राम है ही नहीं, नन ऑफ these है। हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि अगर ये ग्राउंड है, मान लेते हैं हम ग्राउंड है और इसके ऊपर पानी फ्लो कर रहा है, सोचो कैसे फ्लो करता था, याद है? पानी की हमने लेयर्स बना दी थी, लेयर बाय लेयर ऐसे हमने बना दिया था। हमने कहा था पानी की बहुत सारी लेयर ले लेते हैं, मैं सफेद रंग से दिखा देता हूँ, ऐसे पानी की बहुत सारी लेयर हमने बनाई थी। तो जो बॉटम लेयर है जो ग्राउंड के कॉन्टेक्ट में, वो मूव नहीं करती, और जितना हम उससे ग्राउंड से दूर जाते हैं उतनी स्पीड बढ़ती जाती है। अब यहाँ पे पाइप है, यहाँ पे हमारी पाइपलाइन है जिसके अंदर लिक्विड को फ्लो करना है। अब आप खुद सोचें, जब इसमें लिक्विड फ्लो करेगा तो जो लिक्विड इस पाइप के साथ कांटेक्ट में होगा उसकी स्पीड क्या होनी चाहिए? जो लिक्विड की लेयर पाइप के साथ कांटेक्ट में होगी, जो पूरे कर्व सरफेस एरिया पे हर जगह से कांटेक्ट में होगी, वो कैसी होगी? क्या वो जीरो नहीं होगी? होनी चाहिए ना। और यहाँ नहीं कि यहाँ पे जो सबसे ज्यादा स्पीड होगी वो बिल्कुल मिड पॉइंट पे आ जाएगी, क्योंकि यहाँ भी स्पीड जीरो होगी लिक्विड की, यहाँ भी स्पीड जीरो होगी, यानी कि जैसे जैसे हम इससे दूर जाएँगे स्पीड बढ़नी चाहिए, जैसे जैसे हम इससे दूर जाएँगे तो हमारी स्पीड क्या होनी चाहिए, बढ़नी चाहिए। जैसे जैसे हम इससे दूर जाएँगे तो यानी कि जो मिड पॉइंट पे है वो मेरी स्पीड सबसे ज्यादा होगी। तो यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें, करेक्ट रिप्रेजेंटेशन क्या ये नहीं होना चाहिए? ये इसका करेक्ट रिप्रेजेंटेशन होगा, यानी कि यहाँ से ये पानी को रोकने की कोशिश करेगा और जो मिड पॉइंट है इसकी स्पीड क्या हो जाएगी, यहाँ पे मैक्सिमम हो जाएगी। वैसे ऊपर जाते जाते स्पीड बढ़ती थी, बट ऊपर भी पाइप है नीचे भी है, तो यानी कि ऊपर भी जीरो होगी नीचे भी जीरो होगी, तो हम जितना दूर जाएँगे बढ़ेगी, फिर कम होती जाएगी और फिर जीरो हो जाएगी। सो क्या ये डायग्राम बेस्ट रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए? तो आप समझ सकते हैं पानी के, पानी जब निकलता होता है पाइपलाइन से, जब पानी निकल रहा होता है तो क्या होता है, जो एजेस है, जो किनारे है ना पाइप के, वो पानी को रोक रहे होते हैं, वो उसके साथ चिपके होते हैं, बट बीच में से पानी सबसे तेज निकलता है। तो ये इसका करेक्ट रिप्रेजेंटेशन हुआ ना। सो यही हमारा करेक्ट डायग्राम होगा यहाँ पे। इसके बाद एक और सवाल है, इस सवाल को थोड़ा ध्यान से देखें, ये थोड़ा लॉजिकल है, थोड़ा सा दिमाग से करने वाला सवाल है। यहाँ पे वो क्वेश्चन में कह रहा है कि भैया तीन तरीके की शेप ली है हम लोगों ने। इन्होंने बोला है when a body falls in the air, एक ऑब्जेक्ट जो एयर में गिर रहा है, ठीक है ना, the resistances of the air depends to a great extent on the shape of the body. हम जानते हैं जो एयर ड्रैग होता है, हमने पढ़ा था, वो सरफेस एरिया पे डिपेंड करता है। अब अगर आप ध्यान से देखो इस क्वेश्चन में उसने क्लियरली बोला है कि तीन अलग-अलग शेप्स आपको नजर आ रही है। ओके, डायग्राम आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकता है, डायग्राम में देखने से लग रहा है इसका एरिया ज्यादा है, इसका कम है और इसका सबसे कम है, बट ऐसा है नहीं, क्योंकि उसने बोला equal cross section area. Okay, तो हमें इससे कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ क्रॉस सेक्शन एरिया तीनों के बराबर दिए हैं, यानी कि जो फ्रंट वाला एरिया है, यानी कि जो इसका रेडियस है वही इसका रेडियस होगा, वही इसका रेडियस होगा, तीनों का जो रेडियस है वो सेम होगा, क्रॉस सेक्शन एरिया तो बराबर है।
पर उसके बाद अगर हम ध्यान से देखेंगे, हम लोगों से पूछा जा रहा है सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस किसको मिलेगा, एयर रेजिस्टेंस सबसे कम रेजिस्टेंस किसको मिलेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, हम लोगों ने एरोप्लेन में भी देखा है उसकी जो शेप होती है वो बहुत बढ़िया होती है। आपने गाड़ियों की भी शेप देखी है, एरोप्लेन को भी देखा है, ऐसी शेप में क्यों होता है कि एयर टकराए और ऊपर ईजिली निकल जाए, इसको स्ट्रीमलाइन शेप कहते हैं। एरोप्लेन की जो शेप होती है आगे से वो स्ट्रीमलाइंड होती है ताकि वो ईजिली are पार कर जाए। तो सबसे कम रेजिस्टेंस एरोप्लेन को इसलिए मिलता है। तो ये तो शेप सबसे परफेक्ट है, जब हमारा फ्रंट एरिया तीनों का बराबर है, इससे बढ़िया शेप नहीं हो सकती ना। This is a perfect shape. अगर हम ध्यान से देखें ये हमारी परफेक्ट शेप है, है ना। तो इसमें हम लोगों को एयर रेजिस्टेंस सबसे कम मिलेगा। सो डेफिनेटली यहाँ पे हमारा एयर रेजिस्टेंस क्या होगा, सबसे कम मिलेगा। तो सबसे कम एयर रेजिस्टेंस तो हमें सिगार शेप में मिलेगा। फिर हमारे पास एक शेप है डिस्क और एक शेप है हमारी बॉल की। अब हम लोग यहाँ ध्यान से देख सकते हैं इसके बाद हमारा एयर रेजिस्टेंस किसको मिलेगा। ऑब्वियसली इससे बेस्ट अगर हम ध्यान से देखें, सबसे सबसे जो इस, ये हमारी स्ट्रीमलाइन है, परफेक्ट स्ट्रीमलाइन है, ये कुछ कुछ स्ट्रीमलाइन शेप है, तो यहाँ पे भी एयर रेजिस्टेंस मिलेगा, बट कंपैरेटिवली ये बेटर शेप है। ये हमारी स्फेरिकल शेप है और ये जो हमारी डिस्क शेप है ये तो हमें सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस ऑफर करने वाली है, है ना। क्योंकि अगर हम ध्यान से देखें ये फ्लैट शेप है, तो अगर हम कभी भी किसी डिस्क को अपने हाथ को ऐसे डालते हैं पानी में तो बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस फील करते हैं, जब हम ऐसे डालते हैं तो कम रेजिस्टेंस फील होता है। ऑल्दो यहाँ एरिया तीनों का सेम है, बट इसकी शेप में भी ये बेटर शेप है, ये भी नियरली हमारी स्ट्रीमलाइंड है, बट सबसे बेकार जो शेप है यहाँ पे वो यही है डिस्क, यानी कि सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस डिस्क को यहाँ पे ऑफर होने वाला है, ठीक है ना। तो सबसे ज़्यादा जो रेजिस्टेंस है वो किसको ऑफर होगा, हमारी डिस्क को ऑफर होगा। फिर अगर हम ध्यान से देखें फिर सबसे कम रेजिस्टेंस जो है वो सिगार शेप को होगा। ओके, सो यहाँ जो हमारी सीक्वेंस होनी चाहिए, हम लोगों से पूछा गया identify the combination resistance which is truly represented, तो सबसे ज्यादा जो रेजिस्टेंस है वो हमारी डिस्क को मिलेगा, है ना, फिर हमारे बॉल को मिलेगा, और सबसे कम जो रेजिस्टेंस है वो सिगार शेप को मिलेगा। तो यहाँ से जो इसकी सीक्वेंस होनी चाहिए वो ये सीक्वेंस होनी चाहिए, three two one. Okay, next question क्या है, अगर हम ध्यान से देखें यहाँ पे वो बोल रहा है तीन ड्रॉप है इक्वल रेडियस का, they are falling, तो three drops of equal radius they are falling through air with a steady velocity of 2 centimetre per second. If three drops coalesces then the terminal velocity. So हम लोगों ने लास्ट क्लास में टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला भी पढ़ा है, बहुत अच्छे से हमने डिस्कस किया है। टर्मिनल वेलोसिटी क्या होता है अगर हम ध्यान से देखें, टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था टू बाय नाइन कितना होता था, R square G divided by eta और density of object minus density of fluid.
ठीक है ना? ये फॉर्मूला होता था ऑब्जेक्ट की density minus density of fluid, ये होता था। ऑब्जेक्ट की डेंसिटी फ्लूइड की डेंसिटी से ऑब्वियसली यहाँ पे ज्यादा यहाँ पे कंसीडर की जाती थी। ये टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला होता था। सो टर्मिनल वेलोसिटी रेडियस के स्क्वायर पे डिपेंड करता है। अगर बाकी सारी चीजें कांस्टेंट हो जाए, मान लो मैं अपने ऑब्जेक्ट को रखूं, मान लो मैंने बोला एक ही ऑब्जेक्ट है और एक ही मीडियम है, तो फिर टर्मिनल वेलोसिटी किस पे डिपेंड करेगी? सिर्फ फिर रेडियस के स्क्वायर पे डिपेंड करेगी। यहाँ भी ऐसा ही है, उसने बोला तीन ड्रॉप है जिनका रेडियस इक्वल है, तो तीन ड्रॉप मैंने यहाँ कंसीडर कर ली, एक दो और तीन ड्रॉप बना दी, चलो। और तीनों का रेजिस्ट, तीनों का जो रेडियस है मैंने सेम रख लिया। मान लेते हैं आर, आर और आर, तीनों का रेडियस कैसा हो गया? सेम हो गया, ठीक है। अगर आप इन तीनों को ज्वाइन कर दोगे तो क्या होगा सोचो, तीनों को ज्वाइन कर दोगे, अरे सर एक बड़ा सा ड्रॉप बन जाएगा, बन जाएगा ना, एक बड़ा सा ड्रॉप बनेगा ना, बनना चाहिए। क्या चीज है जो दोनों में सेम होगी बोलो? क्या सरफेस एरिया सेम होगा? ना, सरफेस एरिया सेम नहीं होगा। क्या सेम होगा सर? मास सेम होगा सर, डेंसिटी अगर सेम है तो वॉल्यूम सेम होगा। यहाँ वॉल्यूम कंजर्वेशन का ही इस्तेमाल करना है, यानी कि मैं बोलूंगा इन तीनों छुटंकू सी जो हमारी ये ड्रॉप्स है इसका वॉल्यूम और ये बड़ी वाली जो ड्रॉप है इनका जो वॉल्यूम है वो बराबर है। इनका वॉल्यूम कैसा है सर? बराबर है। तो वॉल्यूम कंजर्वेशन लगाते हैं ना, आपको एक स्फीयर का वॉल्यूम आता है, भूल तो नहीं गए हो, याद रखना भाई। देखो अब आप नीट का एग्जाम देने जा रहे हो, स्फीयर का वॉल्यूम भूल रहे हो तो ये बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है, ये आपको याद ही होना चाहिए। मैं फिर भी बता देता हूँ, four by three pi r cube ये वॉल्यूम है हमारे एक स्फीयर का, है ना। भूल गए हो तो इसको दस बार लिखो, आज ही लिखो तो याद रहेगा, ये कभी भूलोगे नहीं, ठीक है। तो कितने स्फीयर हैं? तीन हैं, तो तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। और राइट साइड बड़े वाले स्फीयर का वॉल्यूम क्या होगा? एक ही है ना, तो फोर बाई थ्री और four by three pi capital R cube, four by three pi, four by three pi को खत्म करो एक दूसरे से, ठीक है। अब कैपिटल आर क्यूब और यहाँ पे three into small r cube, यानी कि यहाँ पे थ्री स्मॉल आर क्यूब किसके बराबर है? कैपिटल आर क्यूब के। अब यहाँ से हम रेडियस की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है ना, यहाँ से रेडियस की वैल्यू निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? बहुत आसान है। यहाँ से जो मेरा रेडियस आ जाएगा इसका क्यूब किसके बराबर है? Three times small r cube के बराबर है, है ना। मैं क्यूब रूट ले लेता हूँ, दोनों side power one by three कर देता हूँ, क्यूब रूट कहते हैं। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, थ्री की पावर वन बाई थ्री और आर की पावर थ्री थी तो इसकी पावर वन बाई थ्री करोगे तो यही आ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने क्यूब रूट ले लिया, दोनों साइड हमने यहाँ पे क्या ले लिया, क्यूब रूट ले लिया। तो दोनों के रेडियस इस तरीके से रिलेट किए जा सकते हैं। यहाँ पावर वन बाई थ्री करोगे, थ्री से थ्री कटेगा, वन आ जाएगा। यहाँ पावर वन बाई थ्री करोगे, थ्री से थ्री कटेगा, वन आ जाएगा और इसकी पावर वन बाई थ्री हो जाएगी। सिंपल स्टेप है, इतनी कैलकुलेशन करने की आदत एक नीट वाले स्टूडेंट को तो होनी चाहिए, इतनी कैलकुलेशन तो हम कर सकते हैं ना, ठीक है। ओके, फिर इसके बाद अगर हम ध्यान से देखें, अब हम लोगों को पता है कि हमें टर्मिनल वेलोसिटी निकालनी है बड़े वाले ड्रॉप की। ये जो बड़ा वाला ड्रॉप है ना, ये नीचे की तरफ गिर रहा है, इसकी terminal velocity V T dash मान लेते हैं। क्या होगी इसकी टर्मिनल वेलोसिटी? ऑब्वियस सी बात है सर, टर्मिनल वेलोसिटी सिर्फ रेडियस के स्क्वायर पे डिपेंड कर रही है। अगर आप पूरा फॉर्मूला लिखना चाहते हो तो two by nine जो इसका रेडियस है, इसका स्क्वायर है ना, और स्मॉल जी तो वैसे ही रहेगा, डिवाइडेड बाय ईटा भी वैसे ही रहेगा, डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट और लिक्विड या फ्लूइड की जो डेंसिटी है वो यही रहेगी, है ना। सो आप जानते हो अब आर की वैल्यू कितनी है, आर ये है, तो आर स्क्वायर आप जानते हो, यहाँ से अगर आपसे आर स्क्वायर कर देता तो कितना आ जाता, थ्री की पावर टू बाई थ्री, है ना। यहाँ से थ्री की पावर स्क्वायर कर रहे हैं बेटा, दोनों साइड स्क्वायर कर रहा हूं मैं, इस इक्वेशन को स्क्वायर कर रहा हूं। जब मैं स्क्वायर लूंगा दोनों साइड इक्वेशन का तो यहाँ आर स्क्वायर और आर की पावर यहाँ टू बाई थ्री और आर स्क्वायर बन जाएगा, स्मॉल आर स्क्वायर ये बन जाएगा, ठीक है। बहुत आसान स्टेप था ये तो। बस अब यहाँ पे आप सब्सटीट्यूट कर दोगे तो सब कुछ सामने ही है, टू बाई नाइन है और यहाँ पे आ जाएगा, अगर आप ध्यान से देखोगे थ्री की पावर टू बाई थ्री और R square G divided by eta और रो माइनस सिग्मा, ठीक है ना। सो बस यहाँ थ्री की पावर टू बाई थ्री आपको आगे नजर आएगा, यानी कि आप लिख सकते हो यहाँ से थ्री की पावर टू बाई थ्री, बाकी सब तो वही है जो पहले था, टू बाई नाइन और small R square G divided by eta और रो माइनस सिग्मा। आप जानते हो ना, ये तो हम जानते हैं ना, ये क्या था हमारी टर्मिनल वेलोसिटी थी छोटी वाली ड्रॉप की जो हमें दे रखी थी क्वेश्चन में टू सेंटीमीटर पर सेकेंड, यानी कि जो हमारा आंसर आ जाएगा वो थ्री की power two by three two centimetre per second, यानी कि यही आंसर आ जाएगा। मल्टीप्लाई में है ये, है ना, ये आपस में मल्टीप्लाई में। कौन सा ऑप्शन है जो बिल्कुल सही है, बिल्कुल सामने नजर आ रहा है ये वाला ऑप्शन, ठीक है ना, बिल्कुल सामने नजर आ रहा है ये वाला ऑप्शन। तो यानी कि सर इस क्वेश्चन को करने का तरीका क्या है, क्या ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है? बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, बिल्कुल डिट्टो रख के आ सकता है। जस्ट यहाँ तीन ड्रॉप्स है, वहाँ चार ड्रॉप्स जोड़ सकता है, पांच ड्रॉप्स को जोड़ सकता है। कोलेस का मतलब जोड़ना होता है। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो इस शब्द में कि सर इसका मतलब क्या है, कोलेसिस का मतलब है दे ज्वाइंड, है ना, वो क्या कर रहे हैं, वो ज्वाइन कर रही हैं आपस में, ठीक है ना, वो समा रही है एक दूसरे में, मिल रही हैं, तीन बूंदें आपस में समा के एक बड़ी बूंद बना सकती है, वही हो रहा है यहाँ पे। ओके, सो यहाँ पे बस हम लोग याद रखेंगे जो मेथड है वो बहुत आसान है। सबसे पहले वॉल्यूम कंजर्वेशन लगाना है, यानी कि जो पहला मेथड है, पहला तरीका है वो क्या है हमारा वॉल्यूम का कंजर्वेशन। छोटी वालों का वॉल्यूम बड़ी वाली वॉल्यूम के बराबर, पर जो छोटी वॉल्यूम है वो तीनों वॉल्यूम जितनी ड्रॉप्स हैं सभी का वॉल्यूम जोड़ना पड़ेगा। तीन ड्रॉप्स थी तो तीन इंटू एक का वॉल्यूम, अगर दस ड्रॉप होती तो टेन मल्टीप्लाई एक का वॉल्यूम। और यहाँ से रेडियस का रिलेशन, पहला काम यही है रेडियस किसी तरीके से निकाल लिया जाए, और उसके बाद यहाँ से रेडियस का स्क्वायर क्यों किया है मैंने, क्यों स्क्वायर किया था, क्योंकि मुझे पता है terminal velocity square of radius पे डिपेंड कर रही है, ताकि मैं इसको यहाँ सब्स्टिट्यूट कर सकूं। फिर तो बाकी कैलकुलेशन है, ठीक है। आसान सवाल, मुश्किल नहीं है, एग्जाम में कर सकते हो, बहुत आराम से कर सकते हो। कितनी देर में हो जाना चाहिए, मुश्किल से एक मिनट, एक मिनट से ज्यादा नहीं लेंगे हम इसमें, एक मिनट में ये सवाल हो जाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं।
हाँ देखो ये सवाल बहुत अच्छा है। इस सवाल में हम देखेंगे बहुत मजेदार चीज आएगी। यहाँ 2018 में ये सवाल आया भी हुआ है। A small sphere of radius small r falls from rest in a viscous liquid. ठीक है, एक छोटा स्फीयर है जिसका रेडियस are है, वो विस्कस लिक्विड में गिर रहा है। As a result heat is produced due to the viscous force. बिल्कुल सही है, अगर वो गिर रहा है तो कुछ हीट प्रोड्यूस हो रही होगी। ठीक है, the rate of production of heat when the sphere attains terminal velocity. So अब यहाँ पे पूछा क्या गया है, नजर इस पे होनी चाहिए। यहाँ पे पूछा गया है rate of production of heat. Heat क्या है? हीट सर एनर्जी है। रेट ऑफ हीट क्या मतलब क्या है यहाँ क्वेश्चन में उसने जो सवाल पूछा है, rate of production of heat यानी कि रेट ऑफ हीट। रेट का मतलब होता है टाइम से डिवाइड करो, है ना, इसका मतलब होता है टाइम से डिवाइड करने के लिए कह रहा है, ठीक है ना। रेट का मतलब है यहाँ से बोल रहा है टाइम से डिवाइड कर बेटा, ठीक है ना, ये कह रहा है टाइम से डिवाइड करने को। Okay, so rate of heat का मतलब है आप हीट को टाइम से डिवाइड कर रहे हो, हीट पर यूनिट टाइम, और आप जानते हो हीट पर यूनिट टाइम आप इसको पावर बुला सकते हो, energy per unit time. Heat is a form of energy, heat तो एनर्जी का ही फॉर्म है ना, यानी कि पावर। सो, अब यहाँ पे हम लोगों को समझना पड़ेगा कि पावर का फॉर्मूला क्या यूज कर सकते हैं जो आसान हो हम लोगों के लिए। हम लोगों ने विस्कस फोर्स का फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, सॉलिड स्फीयर के लिए विस्कस फोर्स का फॉर्मूला जानते हैं, जानते हैं ना, और हम जानते हैं वेलोसिटी, यानी कि यहाँ पे जो पावर है ना उसको बेस्ट है हम यहाँ पे क्या लिख दें, फोर्स इंटू वेलोसिटी। क्या इंस्टेंटेनियस पावर का फॉर्मूला ये हम जानते हैं? क्या ये फॉर्मूला हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया है? इंस्टेंटेनियस पावर का ये फॉर्मूला होता है। वर्क पावर एनर्जी में बहुत अच्छे से पढ़ाया है मैंने, याद आया नहीं याद आया? अभी लिखो साइड में, कम से कम पाँच बार, कम से कम पाँच बार लिखो, भूल गए हो ना, कम से कम पाँच बार लिखो, भूलना नहीं है अगली बार, ठीक है ना। कुछ भी भूल जाओ ऐसे फॉर्मूलेस नहीं भूलते हम, ठीक है। पाँच बार लिख लो साइड में, अभी जो बच्चा भूल गया उसके लिए ये लिख लिया हमने, पावर को फोर्स इंटू वेलोसिटी लिख लिया है सर। अब यहाँ पे फोर्स क्या लग रहा है अगर कोई ऑब्जेक्ट नीचे गिर रहा है, आप बताओ, सोचो सबसे पहले क्या फोर्स की जगह मैं डाल सकता हूँ यहाँ पे। अरे यार स्टोक्स लॉ को यूज करो, फोर्स का फॉर्मूला क्या था, सिक्स पाई आर और ईटा और वी, वी क्या है यहाँ पे, टर्मिनल वेलोसिटी है ना। ये तो फोर्स का फॉर्मूला हुआ और इसमें वी भी मल्टीप्लाई करना है, यानी कि फॉर्मूला बन गया सिक्स पाई और ईटा को अलग लिख देता हूँ, आर और we square, ठीक है ना। सो यहाँ पे आप लोगों से पूछ रहा है कि यहाँ पे जो rate of production of heat है ये टर्मिनल वेलोसिटी पे कैसे डिपेंड कर रही है। सो अब अगर यहाँ से आप पी देखोगे वो we square पे डिपेंड कर रहा है, आप बोल दोगे we square तो आंसर गलत हो जाएगा। आप सोचोगे अब इसमें क्या गलती है भाई, इसमें हम लोगों ने क्या गलती की है, ठीक है ना। नहीं, इसमें एक चीज याद रखना, आर और we independent नहीं है। यहाँ पे आप लोगों से रेडियस के साथ रिलेशन पूछा है तो अगर आप पी प्रोपोर्शनल टू रेडियस लिख रहे हो तो भी गलत है। अगर आप सोच रहे हो पी आर की पावर वन पे डिपेंड कर रहा है तो गलत सोच रहे हो। अगर आप सोच रहे हो पी वी स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है तो भी गलत सोच रहे हो, क्योंकि ये दोनों चीजें एक दूसरे पे भी डिपेंड करती हैं, क्योंकि वी के फॉर्मूले में आर आता है, याद रखो।
आता है ना? टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला अभी देखा है थोड़ी देर पहले। क्यों मैं ऐसा नहीं लिख सकता कि पावर are की पावर वन पे डिपेंड करती है? क्यों मैं ऐसा नहीं लिख सकता पावर we square पे डिपेंड कर रहा है? तब तक नहीं लिख सकता जब तक मैं इन दोनों के बीच का रिश्ता भी ज़ाहिर ना कर दूँ, जब तक उसको एक्सप्रेस ना कर दूँ। टर्मिनल वेलोसिटी जानते हो, टर्मिनल वेलोसिटी के बारे में पढ़ा है, सुना है, अभी थोड़ी देर पहले सवाल भी किए थे हमने। टर्मिनल वेलोसिटी का यहाँ जस्ट फॉर्मूला डालना है ना हम लोगों को, हम जानते हैं ना टर्मिनल वेलोसिटी क्या है, ठीक है। यहाँ तक हम अपना इक्वेशन नंबर वन लिख देते हैं। मैं यहाँ स्टेप भी लिखता जाता हूँ, कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं बाद में कि सर स्टेप नहीं समझ में आए, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ ये स्टेप वन है, ठीक है ना, ये अपना स्टेप टू है, ठीक है। स्टेप टू से हमने यहाँ फर्स्ट इक्वेशन बना दी है। टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला जल्दी से फटाफट, टू बाय नाइन, क्या फॉर्मूला है देखो, R square G divided by eta और रो माइनस सिग्मा है या नहीं। देखो वेलोसिटी का रेडियस पे डिपेंड कर रही है ना, तभी मैंने कहा था ना ये दोनों आपस में एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं, इनका भी रिश्ता है आपस में, ऐसे मत सोचो। देखो पाई आर पे डिपेंड नहीं करता, ईटा आर पे डिपेंड नहीं करता, सिक्स are पे डिपेंड नहीं करता, ये सब इंडिपेंडेंट है, ये कांस्टेंट है, इनका कुछ लेना देना नहीं था आर और वी से, बट इन दोनों का आपस में रिश्ता था तो उसको जाहिर करना पड़ेगा ना। तो आप देख सकते हो वी की जगह मैं यहाँ डाल सकता हूँ, ठीक है ना। तो आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पे ना हम लोगों को सिर्फ पावर और रेडियस के बीच का रिश्ता चाहिए कि रेडियस पावर किस तरीके से रिलेटेड है। तो उसके अलावा जो भी चीजें हैं ना वो सब कांस्टेंट में जाएँगी, यानी कि मैं ऐसे लिख सकता हूँ जो भी मेरा ये फैक्टर है two by nine eta G rho minus sigma, दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, ध्यान से सुने, two by nine G eta sigma rho minus sigma, ये सब कांस्टेंट है। इसको कुछ कांस्टेंट कह दो, इसको कुछ नाम दे दो सी, है ना, कुछ भी नाम दे दो इस कांस्टेंट को, सी बोल दो। तो यहाँ से मैं इसको सी आर स्क्वायर लिख सकता हूँ ना, यानी कि मेरी वेलोसिटी are square पे ही डिपेंड करती है, और यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दूँ बस। अब हम क्या करेंगे, ये मेरा तीसरा स्टेप था, चौथे स्टेप में मैं क्या करूँगा, फोर्थ स्टेप में मैं इसको सब्स्टिट्यूट कर दूँगा, यानी कि जो मेरी टर्मिनल वेलोसिटी है, सॉरी, यानी कि जो मेरी पावर है वो कितनी बन जाएगी, जो मेरी पावर का फॉर्मूला बन जाएगा वो बन जाएगा सिक्स पाई ईटा, और यहाँ पे हमारा एक आर था और यहाँ पे we square को डालना है, और आप जानते हो वी किसके इक्वल है, सी आर स्क्वायर को, तो we square है यहाँ पे, we square, तो यहाँ से क्या मैं इसको सी स्क्वायर और आर की पावर फोर नहीं लिख सकता, इसमें कोई हर्ज तो नहीं है ना बेटा। अगर वी सी आर स्क्वायर के इक्वल है, जो मेरा वी है वो सी आर स्क्वायर के इक्वल है, तो V square C square R की पावर फोर के इक्वल होगा। मैंने यहाँ डाल दिया। अब देखो जो कांस्टेंट है वो है सिक्स पाई ईटा और सी स्क्वायर, बचा क्या हमारा आर की पावर फाइव। क्या आपको आंसर नजर आने लग गया आपका ऑलरेडी ऑप्शंस को देख के? आप बता सकते हो मुझे क्या आंसर आना चाहिए? पी किस पे डिपेंड कर रहा है, आर की पावर फाइव पे कर रहा है। पी प्रोपोर्शनल है आर की पावर फाइव के।
ठीक है ना? ये काम हम यहाँ नहीं कर सकते थे, ये बात आपको समझना चाहिए। कई बच्चे सोचते हैं पी आर की पावर वन के प्रोपोर्शनल आ गया, खत्म सर, खेल खत्म। ऐसा नहीं है। ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ वी को भी हटाना पड़ेगा, वी भी आर पे डिपेंड करता है, वहाँ से हमें आर को लिखना पड़ेगा और फिर ये एक्सप्रेशन आ जाएगा। सो, यानी कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन फ़र्स्ट है। तो ये सवाल प्रीवियस ईयर में आया गया सवाल है, आसान सवाल है, पर हाँ गलती करने के चांसेस यहीं से पैदा होते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे जब कभी भी आप किसी का रिलेशन किसी से निकाल रहे हैं तो थोड़ा ध्यान रखें, बात की सारी टर्म्स को भी ज़रा ध्यान से टटोल लें। जैसे कि यहाँ वेलोसिटी है, कहीं वो आर पे डिपेंड तो नहीं कर रही थी, अगर कर रही थी तो उसको पहले लिख लें, जाहिर करें उसको, इनमें भी कोई रिश्ता तो नहीं है, कहीं ये आपस में डिपेंडेंट तो नहीं है, हैं तो उसको पहले एक्सप्रेस ज़रूर करें, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना। ये सारे चैंपियंस बैठे हैं जो जो सामने मेरे, ठीक है ना, फ्यूचर डॉक्टर्स ऑफ कोर्स वो सब अच्छे से समझ रहे होंगे, ये मैं पूरी उम्मीद रखता हूँ आप लोगों से, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ, चलो क्या कहता है अगले सवाल में। देखो अगला सवाल और मजेदार है, ये तो आप कर सकते हो, ठीक है ना। सारे डॉक्टर्स इस सवाल पे लग जाएं, एकदम टूट के पड़े। Speed of one centimetre radius ball is in viscous liquid is 20 centimetre per second, then the speed of 2 centimetre radius ball. भाई खुद सोचो, एक सेंटीमीटर का जो बॉल है उसकी विस्कस लिक्विड में स्पीड इतनी है, तो दो सेंटीमीटर की ज्यादा होगी कम होगी, पहले तो ये सोचो। कोई भी आंसर मार्क करने से पहले थोड़ा लॉजिक भी होना चाहिए ना, लाइफ में लॉजिक नहीं है तो फिर मजा ही नहीं है ना, ठीक है ना। लाइफ में लॉजिक नहीं है तो फिर क्या फायदा, ठीक है ना। तो लॉजिकली देखो इसको, सोचो भाई, अगर आपका रेडियस पहले वन था तो स्पीड थी कुछ, कितनी थी, ट्वेंटी थी। अब रेडियस बढ़ा रहे हो, स्पीड बढ़नी चाहिए या कम होनी चाहिए, टर्मिनल वेलोसिटी रेडियस के डायरेक्टली डिपेंडेंट है, है ना। खुद ही तो जानते हो, अभी तो हम पीछे इतने सारे क्वेश्चंस कर चुके हैं कि v proportional are square होता है, ये आप जानते हो ना, v proportional are square होता है, क्योंकि जो v का एग्जैक्ट फॉर्मूला है वो भी आप चाहे लिख लो, टू बाय नाइन फॉर्मूला है, r square g divided by eta rho minus sigma. देखने में ही पता चलता है जो मेरी टर्मिनल वेलोसिटी है वो रेडियस के स्क्वायर पे डिपेंड करती है। तो यहाँ पे आप खुद सोचो, अगर किसी का रेडियस छोटा है तो उसकी टर्मिनल स्पीड, मतलब एक ही लिक्विड की बात कर रहा हूँ, है ना, जैसे मान लो बारिश की बूंद है, छोटी बूंद बड़ी बूंद, छोटी बूंद की टर्मिनल वेलोसिटी कम होगी, बड़ी बूंद की ज़्यादा होगी और आर स्क्वायर पे डिपेंड करेगी। यहाँ पे भी सवाल कुछ ऐसा ही है। सवाल आप बिना पेन उठाए भी कर सकते थे, मैं कर सकता हूँ बिना पेन उठाए। देखो आपके सामने यहाँ रखता हूँ, कुछ नहीं कर रहा, मुझे देख के पता चल रहा है पहले रेडियस एक था, बाद में कितना हो गया रेडियस दो, तो रेडियस डबल हो गया है। और वेलोसिटी रेडियस के स्क्वायर पे डिपेंड कर रही है, यानी कि स्क्वायर कर दो तो स्क्वायर करोगे, डबल है ना, डबल का स्क्वायर क्या हो गया फोर टाइम्स। खुद सोचो अगर वेलोसिटी रेडियस स्क्वायर पे डिपेंड कर रही है और रेडियस दुगना हो जाता है तो दुगने का स्क्वायर करोगे तो चार गुना नहीं हो जाएगा।
तो यानी कि अगर टू का स्क्वायर करोगे you will get four. तो यानी कि टर्मिनल वेलोसिटी चार गुना हो जाएगी, क्योंकि टर्मिनल वेलोसिटी रेडियस के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है। सिर्फ रेडियस के प्रोपोर्शनल होती तो रेडियस डबल करने से टर्मिनल वेलोसिटी डबल होती, बट यहाँ पे स्क्वायर वाला रिलेशन है, डायरेक्टली रिलेशन है। तो बिना पेन उठाए मैंने क्वेश्चन किया, आप भी कर सकते हो। नहीं कॉन्फिडेंस आ रहा, लिख के कर लो, जैसे कि मैं करके दिखा देता हूँ। सो अब आपको पता है v proportional है आर स्क्वायर की, तो अगर आप v dash निकालना चाहते हो बड़ी वाली ड्रॉप, तो उसका रेडियस आपको पता है, आप डाल सकते हो टू बाय नाइन और उसका रेडियस है टू are. To are कैसे, पहले हमारा टू सेंटीमीटर था, बाद में वन सेंट, बाद में हमारा वन सेंटीमीटर हो गया, पहले सॉरी पहले हमारा वन सेंटीमीटर था, बाद में मेरा टू सेंटीमीटर हो गया है, तो two is double of one, यानी कि two R square into G divided by eta और इंटू रो माइनस सिग्मा। ऐसे ही करेंगे, बहुत आसान है मेथड, है ना। सर देखो यहाँ टू का स्क्वायर हो रहा है, इस टू के स्क्वायर को जो यहाँ से हो रहा है ना, इसको मैं अलग रख रहा हूँ फोर, बाकी सबको वैसे ही लिख रहा हूँ। टू बाय नाइन, देखो इस टू का जो स्क्वायर हुआ था वो फोर मैंने अलग लिख दिया, बाकी two by nine R square G divided by eta और रो माइनस सिग्मा। ये हमारी पहले वाली टर्मिनल वेलोसिटी थी जो हमें 20 सेंटीमीटर पर सेकेंड दी गई थी, ठीक है। अब आपको पता है इसको चार से मल्टीप्लाई करना है, चार गुना हो गया ना, देखो मैंने ऑलरेडी भी बोल दिया था चार गुना हो जाएगा, तो चार इंटू बीस यानी कि 80 सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो आंसर कौन सा आ जाएगा, ये चौथा वाला ऑप्शन, ये फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। आपके सामने है, इसका जवाब मैंने किया है और मैंने आपको ये भी दिखाया है बिना पेन उठाए भी। अगर कॉन्फिडेंस अच्छा है, अगर आप लॉजिकली कर रहे हो, अगर आप सचमुच इस एग्जाम को सिर्फ एक स्ट्रेस की तरह ले रहे हो तो ये सवाल नहीं होगा, तो फिर शायद आप गलत भी कर दो एग्जाम में। पर अगर आप थोड़े अच्छे डॉक्टर बनना चाहते हो, एक सक्सेसफुल डॉक्टर बनना चाहते हो, एक अच्छी ज़िंदगी जीना चाहते हो, दूसरों को एक अच्छी ज़िंदगी देना चाहते हो, तो आप सोच समझ के जवाब दोगे यहाँ पे भी, ठीक है ना। सिर्फ कॉम्पिटेटिव एग्जाम निकाल लेना ही आपका मकसद नहीं होना चाहिए, आपको काबिल भी तो बनना है, आपको कामयाब भी तो होना है, ये भी तो याद रखो। जहां आप अपने आप से ऑनेस्टी छोड़ दोगे ना, हो सकता है कई लोग ऐसे ही तुक्के मार के भी कुछ ना कुछ कर लें आगे जाके, बट बाद में कभी ना कभी तो आपके सामने असलियत आएगी। सो ऑनेस्टी को बरकरार रखें, ये चीज़ भूल जाएं क्या होगा कैसे होगा, जस्ट ये सोचें कि हम लोगों को ऑनेस्टली सारी चीज़ें पढ़नी है। अपनी ईमानदारी दो, अपने आप को समर्पित कर दो, सब्जेक्ट को एकदम समर्पित कर दो अपने आप को, वो आपका ख्याल अपने आप रख लेगा, आपको फिर सोचना नहीं पड़ेगा, आपको नहीं सोचना पड़ेगा मेरे साथ क्या होगा, वो अपना आप आपका ख्याल रख लेगा। ऊपर भी कोई बैठा है, है ना, जिसको भगवान कहते हैं, उसको भी सब पता है, ठीक है ना। तो बिल्कुल निश्चिंत रहे, मेहनत करते रहें। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है यहाँ पे, देखो मजेदार सवाल है, देखो सवाल को ध्यान से पढ़ेंगे, लंबा सवाल देख के घबराएंगे नहीं, सोचने की कोशिश करेंगे सवाल में क्या कहना चाहता है। बोलता है इफ टर्मिनल वेलोसिटी या terminal speed of a sphere of gold, ठीक है, गोल्ड का हमारा एक स्फीयर है जिसकी डेंसिटी हमें दे दी है और वो हमें दे रखी है zero point टू मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। गोल्ड की डेंसिटी दे रखी है 19.5 केजी पर मीटर क्यूब और इसकी जो टर्मिनल वेलोसिटी है वो ये दे रखी है, ये टर्मिनल स्पीड है गोल्ड की, मैं वीजी लिख देता हूँ, ठीक है ना। और जो डेंसिटी है गोल्ड की मैं यहाँ लिख देता हूँ, डेंसिटी ऑफ गोल्ड हम लोगों को ये दे रखी है, ओके। और विस्कस लिक्विड, जिस लिक्विड में वो गिर रहा है उसकी डेंसिटी भी दे दी है, यानी कि इसको हम सिग्मा लिख देते हैं, जो मेरा लिक्विड है उसकी डेंसिटी भी हम लोगों को सिग्मा यहाँ पे दे दी। Find the terminal speed of a sphere of silver. अब हमें सिल्वर के लिए निकालनी है, तो सबसे पहले हम ना फॉर्मूला लिख लेते हैं। सबसे पहले गोल्ड की बात करते हैं, सोने की बात करते हैं, है ना, ठीक है ना। सोने का मतलब है पहनने वाला सोना, सो मत जाना भैया, ठीक है। सोना, ओके, सबको प्यारा है सर सोना। और अगर हम ध्यान से देखें यहाँ पे टर्मिनल वेलोसिटी का जो फॉर्मूला है वो कितना है गोल्ड के लिए, है ना। तो मैं गोल्ड के लिए लिख रहा हूँ टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला, वीजी लिख दूं, समझ जाओगे ना। तो यहाँ पे क्या फॉर्मूला आ जाएगा, टू बाय नाइन और जो रेडियस है उसका स्क्वायर और मल्टीप्लाई क्या आता है जी और डिवाइडेड बाय क्या आता है यहाँ पे, ठीक है ना, यही आ जाता है, ओके। ये तो लिक्विड पे डिपेंड करता है और लिक्विड हम बदल नहीं रहे तो ये सेम रहेगा, ओके। और density of gold minus density of fluid, ठीक है। सो आपने पहले गोल्ड का एक स्फीयर डाला, फिर सिल्वर का एक डाला, ठीक है ना, पहले गोल्ड का एक डाला फिर सिल्वर का एक डाला। तो अगर आप सिल्वर के लिए लिखोगे तो क्या फॉर्मूला बन जाएगा, सेम जैसे ये गोल्ड के लिए फॉर्मूला है वैसे ही अगर आप सिल्वर के लिए डालोगे तो सिल्वर के लिए क्या फॉर्मूला बन जाएगा। क्या हम रेडियस बदल रहे हैं? क्वेश्चन में नहीं बदल रहे, सेम रेडियस का डाल रहे हैं, है ना। सो यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखेंगे सेम साइज का लिखा है ना उसने, हमें कैसे पता सेम रेडियस है, सेम साइज का स्फीयर डाल रहे हैं। तो टू बाय नाइन और यहाँ पे क्या हो जाएगा आर स्क्वायर जी और डिवाइडेड बाय ईटा और density of silver minus sigma. क्या यही फॉर्मूला बन गया, आप देख सकते हो सिल्वर के लिए ये फॉर्मूला बन गया, है ना। सो यहाँ पे हम लोग क्लियरली देख सकते हैं दोनों फॉर्मूले में बस फर्क यहाँ पे क्या है, यहाँ रो जी आ रहा है, यहाँ रो एस आ रहा है, बस इतना ही फर्क है। इसके अलावा और कोई फर्क अगर आपको नजर आता है तो मुझे बता सकते हैं, और कोई फर्क नहीं है, ठीक है ना। आप यहाँ से इनका रेशियो ले सकते हो। मैं आपसे पूछूं वीजी बाई वी एस क्या आएगा, जो चीजें सेम है वो अपना आप ही कैंसिल हो जाएंगी बेटा। अगर आप इसको इससे डिवाइड करने की कोशिश कर रहे हो तो देखो two by nine R square G eta क्या वैसे ही नहीं कैंसिल हो जाएगा जैसे होना चाहिए? बिल्कुल हो जाना चाहिए ना, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। यानी कि यहाँ से सिर्फ बचेगा density of gold minus density of fluid और नीचे बचेगा density of silver minus density of fluid. अब यहाँ डाल दो, जानते हो आप लोग, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोगों को गोल्ड के लिए पता है गोल्ड का कितना डेंसिटी है, 19.5 है, माइनस डेंसिटी कितना है लिक्विड का, 1.5 है। और अगर नीचे जाओ सिल्वर की बात करो, सिल्वर की डेंसिटी आपको दे रखी है, देखो ये रही डेंसिटी सिल्वर की 10.5 है और इसमें से कितना माइनस करना है जल्दी से देखो, 1.5 को माइनस करना है।
बिल्कुल आसान चल रहा है, बिल्कुल मुश्किल नहीं है, आराम से चलता जा रहा है, कुछ है ही नहीं। अब क्या 19.5 में से 1.5 माइनस करना मुश्किल काम है क्या आपके लिए? बच्चों का खेल है और आप बच्चे नहीं हो, अब आप बड़े बच्चे हो, ठीक है ना, आप आराम से कर सकते हो। 19.5 में से 1.5 कितना आ जाएगा? 18 आ जाएगा सर, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। 18 आ गया और नीचे 10.5 में से 1.5, अरे सर 9 आ गया। ये तो बहुत आसान नहीं हो गया, ये तो 2 आ गया, ठीक है ना। यहाँ पे क्या आ गया 2, ये 2 किसके इक्वल आया ये भी जरा ध्यान से देखें, गोल्ड की स्पीड डिवाइडेड बाय सिल्वर की, और हमें निकालनी तो सिल्वर की है ना, कोई बात नहीं, थोड़ी सी कैलकुलेशन कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। यानी कि हमें पता है गोल्ड की स्पीड, गोल्ड में जो विस्कस स्पीड है वो 0.2 है divided by speed in silver, ये आ गया मेरा 2 टाइम्स, है ना, ये सॉल्व करके 2 टाइम्स आ गया। तो सिल्वर में कितना आ जाएगा 0.2 डिवाइडेड बाय 2, यानी कि 0.1 मीटर पर सेकेंड। इजी क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है, जस्ट आप लोगों को ध्यान देना है क्या हम कर रहे हैं, कैसे हम कर रहे हैं, इजी है। मैंने सबसे पहले यहाँ गोल्ड के लिए इक्वेशन लिखी, फिर मैंने यहाँ सिल्वर के लिए लिखी, फिर इन दोनों को कंबाइन कर दिया। थर्ड में मैंने क्या किया, रेशियो लिया है दोनों का, है ना, यहाँ पे मैंने रेशियो ले लिया है, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन का सॉल्व करता गया, ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ी है, इजी बनाओ, कैलकुलेशन आसान करते रहो, हो जाएगा सॉल्व, ठीक है। क्या ये आसान नहीं लगा आप लोगों को? लिटरली बताना मुझे, क्या ये आसान नहीं है सवाल? बहुत आसान है, ठीक है, आप इसको कर सकते हैं। अगले सवाल पे आते हैं, बहुत सिंपल सा सवाल है, शायद मैंने आज आते ही सबसे पहले यही डिस्कस किया था और आप मुझे बता सकते हो। The velocity of a falling rain drop attains limited value, है ना, एक लिमिटेड वैल्यू यानी कि वो एक टर्मिनल वेलोसिटी अटेन कर लेता है। इसका क्या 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 एक्सप्लेनेशन हम लोगों ने देखा, ऐसा क्यों होता है, वो टर्मिनल वेलोसिटी क्यों अटेन कर रहा था? वो सरफेस टेंशन की वजह से कर रहा है, अपथ्रस्ट एयर की वजह से कर रहा है, विस्कस फोर्स की वजह से कर रहा है, एयर करंट की वजह से कर रहा है। तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो विस्कस ड्रैग है। विस्कस ड्रैग ना होता तो ये अटेन नहीं कर पाता। विस्कस ड्रैग मेन रीजन है, असली कारण यहाँ पे विस्कस ड्रैग है, ठीक है ना। तो आप बोल हाँ डेफिनेटली यहाँ विस्कस ड्रैग है जो इसको मददगार है, जो इसको आराम से क्या कर रहा है, रुकने में मदद कर रहा है। एक, एक लिमिटेड रुक नहीं रहा है, बेसिकली एक मैक्सिमम स्पीड अटेन करने में मदद कर रहा है। आज स्टार्टिंग में मैंने समझाया था, नहीं तो ये बारिश की बूंदें आपको बुलेट से कम नहीं लगती, ऐसा लगता है गोलीबारी हो रही है, ऐसा लगता है कि किसी ने गोलियां चला दी है, बिल्कुल ऐसी लगती है हम लोगों को। खुद सोचो, ठीक है ना, भगवान का शुक्रिया करो, कुदरत देखो भगवान की, कैसे उसने सारी चीजें बनाई है, एनवायरनमेंट को किस तरीके से बनाया, हमारी कितनी परवाह है उनको, ये भी तो देखो ना। हम लोग कितने कई बार कितने नाराज हो जाते हैं भगवान से, ये नहीं मिला मुझे लाइफ में, मुझे ये नहीं मिला, देखो फलाने को क्या क्या दे रखा है, उसको कितनी चीज़ें दे रखी हैं भगवान ने, पर सबको कितना नाप तोल के भगवान ने कुदरत बना के दी है, एनवायरनमेंट बना के दिया है, ठीक है। शुक्रिया करो उस परवरदिगार का, ओके। आगे बढ़ते हैं।
Poise is the unit. किसकी यूनिट थी पॉइज? याद करो, पॉइज किसकी यूनिट थी? कहीं सुना सुना सा लग रहा है, है ना? क्या ये प्रेशर है, क्या ये फ्रिक्शन है, क्या ये सरफेस टेंशन है या विस्कोसिटी है? डेफिनेटली विस्कोसिटी है। क्या ये इसकी एसआई यूनिट है? ये पॉइज इसकी क्या एसआई यूनिट है? नहीं, ये सीजीएस यूनिट है। तो याद रखें पॉइज के बारे में ये कौन सी यूनिट है हमारी? सीजीएस यूनिट है। किसकी सीजीएस यूनिट है हमारी? विस्कोसिटी, यानी कि कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी की, ठीक है ना, विस्कोसिटी, ठीक है ना, सही तो लिखा था शायद मैंने, कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी की ये सीजीएस यूनिट है, ठीक है। ओके, इजी है, आसान है, भूलना नहीं है। और रिलेशन भी हम लोगों को याद है, अगर आपको याद हो एक पॉइज में कितने पॉइजियोल होते थे, याद करते चलो भाई, टेन की पावर माइनस वन पॉइजियोल होता था, है ना। पहले पॉइज लिख दो, फिर U I double L E, ठीक है। ये एसआई यूनिट है, ये हमारी एसआई यूनिट है, this is my SI unit, ठीक है। ओ, एक अच्छा सवाल, इसको जरा ध्यान से देखते हैं। यहाँ कहता है a sphere of mass m and radius r is falling in a viscous fluid, the terminal velocity attained by the falling object will be proportional to. तो यहाँ पे वो क्या कह रहा है, एक स्फीयर है जिसका मास m है और रेडियस r है, वो फॉल कर रहा है किसी विस्कस लिक्विड में, तो टर्मिनल वेलोसिटी किसके प्रोपोर्शनल होगी। तो टर्मिनल वेलोसिटी की अगर हम बात करें, टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला जो होता है वो होता है two by nine R square G divided by rho, divide by eta और रो माइनस सिग्मा, ठीक है ना, रो माइनस सिग्मा, क्लियर है। यहाँ पे आप एक चीज समझना ध्यान से, ये ऑब्जेक्ट किसी विस्कस फ्लूइड में गिर रहा है और इस क्वेश्चन को करना है हमें, तो हमें एक थोड़ा सा एजम्पशन लेना पड़ेगा, वो ये मान के चलना पड़ेगा क्योंकि यहाँ प्रोपोर्शनैलिटी निकालनी है। सो आप लोगों को एक चीज माननी पड़ेगी, यहाँ रो सिग्मा से बहुत ज्यादा है, ठीक है ना, ऑब्जेक्ट की डेंसिटी मैं यहाँ सिग्मा से ज्यादा मान रहा हूँ, तो एक डायरेक्ट रिलेशन निकालना आसान हो जाएगा, अदरवाइज थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, सॉल्व करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। सो मैं आपको बता के चलता हूँ यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे एम आर से रिलेशन है, एम किसका मास है अगर हम ध्यान से देखें, स्फीयर का मास है, यानी कि फ्लूइड के मास को हम बहुत कम या फिर उसकी डेंसिटी को बहुत ज़्यादा कम आंक रहे हैं यहाँ पे, तभी ये सवाल हो पाएगा। यानी कि सवाल को करने के लिए ही आप सिग्मा को यहाँ थोड़ी देर के लिए निग्लेक्ट कर दोगे तो थोड़ा आसान हो जाएगा सवाल करना। ये हो जाएगा two by nine R square G divided by eta, और यहाँ से क्या आ जाएगा, सिग्मा आ जाएगा। सिग्मा है क्या हमारी, सिग्मा डेंसिटी है। किसकी डेंसिटी होती थी बेटा, याद करो ये ऑब्जेक्ट की होती थी, और यहाँ पे जो सवाल है उसमें जो m है वो मास भी ऑब्जेक्ट का है, है ना। हमने यहाँ पे सिग-, हमने यहाँ पे इसको रो को, अ, स-, इसको रो कहते हैं, वैसे सिग्मा नहीं कहते। ये जो रो है ये किसकी डेंसिटी है, ऑब्जेक्ट की है। किसकी डेंसिटी है रो, ऑब्जेक्ट की डेंसिटी है। हमने सिग्मा को इग्नोर किया है यहाँ पे। सिग्मा किसकी थी, फ्लूइड की, तो फ्लूइड को हम यहाँ पे इग्नोर कर रहे हैं या हल्का मान के चल रहे हैं। ये फ्लूइड की डेंसिटी थी, ठीक है? और जो यहाँ क्वेश्चन में एम दिया है वो मास भी हमारा ऑब्जेक्ट का दिया है, मतलब वो किससे आएगा, रो से आएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला हो गया। यहाँ पे क्या करें, डेंसिटी का कोई फॉर्मूला हम जानते हैं, हम लोग यहाँ डेंसिटी को एलिमिनेट करते हैं ना, डेंसिटी का फॉर्मूला हम जानते हैं। डेंसिटी क्या होता है, मास डिवाइडेड बाय वॉल्यूम होता है या नहीं होता है, सोचो। और क्या मैं m divided by volume यानी कि four by three pi r cube लिख सकता हूँ यहाँ पे, देखो लिख सकता हूँ ना, four by three pi r cube लिख सकता हूँ ना। तो यहाँ से टर्मिनल वेलोसिटी अगर आप निकालोगे टू बाई नाइन और यहाँ पे रेडियस का स्क्वायर इंटू जी और डिवाइडेड बाय ईटा, और यहाँ पे इसको लिख सकता हूँ मास डिवाइडेड बाय वॉल्यूम यानी कि four by three pi r cube. क्या कैंसिल आउट होता है, जरा ध्यान से देखो। यहाँ पे जो हमारा कैंसिल आउट हो रहा है, ऊपर आर स्क्वायर है, नीचे आर क्यूब है, तो नीचे बचेगा आर, यानी कि अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे क्लियरली अगर आप देखोगे नीचे आर आपका बच रहा है, मास अपॉन वॉल्यूम अगर आप यहाँ से कर रहे हो तो डेफिनेटली यहाँ पे बाकी सब तो कांस्टेंट है, टू बाई नाइन कांस्टेंट है, जी कांस्टेंट है, एम कॉन्स्ट, एम को तो हमें यूज करना है अभी, two by nine G constant है और नीचे ईटा कांस्टेंट है और नीचे फोर बाई थ्री पाई आ रहा है, बाकी पर ये सब कांस्टेंट है, मैं कुछ कैंसिल आउट भी नहीं कर रहा, ये आने दो जो भी आ रहा है, ठीक है। और बचा क्या मेरा नीचे, एम डिवाइडेड बाय are, ये बचा ना, मेरे को तो इसी से लेना देना है, बस आर को कैपिटल आर लिख लेना क्योंकि रेडियस को इसने कैपिटल आर लिया है, मैंने स्मॉल are लिया है, पर फर्क नहीं पड़ता। हमें यहाँ से समझ में आ गया जो मेरी टर्मिनल वेलोसिटी है वो किसके प्रोपोर्शनल आ गई है, m divided by capital R लिख रहा हूँ मैं स्मॉल are की जगह, रेडियस हम लोगों को क्वेश्चन में कैपिटल आर दिया है इसलिए वहां कैपिटल आर ले लेना। क्या यही आंसर आ जाएगा, क्या ये आसान है, एम डिवाइडेड बाई are आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। Sphere of mass m, radius r, falling in a viscous liquid, terminal velocity हमने इस फॉर्मूले में डाला। देखो मैंने इसको सिग्मा को इसलिए इग्नोर किया ताकि हमें ये इजीली रिलेशन मिल जाए। सिग्मा को हालांकि आप लगा देते तो यहाँ पे भी ये फैक्टर मिलता, पर इसलिए हमने सिग्मा को यहाँ पे इग्नोर कर दिया है। यहाँ एम बाय are का रिलेशन बिल्कुल सही है। ओके, सो टेम्परेचर के साथ क्या वेरिएशन होता है विस्कोसिटी का, हम इस पे चर्चा करते हैं। अब विस्कोसिटी हम लोग फ्लूइड्स के लिए डिस्कस करते हैं, मतलब सॉलिड में नहीं है, लिक्विड में है, है। विस्कोसिटी आपकी गैशियस में है, है। तो गैस में जो बहती है, लिक्विड जो खुद फ्लो करता है, उनमें विस्कोसिटी का कॉन्सेप्ट आता है। अब टेम्परेचर के साथ इसकी कैसे, आ, कैसा वेरिएशन है, टेम्परेचर के साथ ये कैसे डिपेंड करते हैं, इस पे क्यों ना चर्चा कर ले। टेम्परेचर के साथ कोई फर्क पड़ता है या नहीं पड़ता, इस पे चर्चा कर ले। टेम्परेचर का वेरिएशन बहुत ही साफ सुथरा सा वेरिएशन है, बस अलग-अलग वेरिएशन आपको नजर आएंगे, लिक्विड में कुछ अलग और गैशियस में कुछ अलग, ठीक है। तो चर्चा करते हैं। सबसे पहले अगर हम लिक्विड्स की बात करें, so clearly coefficient of viscosity of fluids will be decrease. Fluids नहीं, यहाँ पे मुझे लिक्विड लिख देना चाहिए था, ये मैं लिक्विड्स की बात कर रहा हूँ, फ्लूइड्स में तो दोनों ही आ जाते हैं, तो यहाँ फ्लूइड्स की जगह मैं काट के लिक्विड लिख देता हूँ। तो liquids will be decrease as the temperature increases. तो अगर हम लिक्विड की बात करेंगे, टेम्परेचर बढ़ाने से विस्कोसिटी घटना स्टार्ट हो जाती है। हाई टेम्परेचर पे कम विस्कस होता है, यानी विस्कोसिटी उल्टा है।
एक तरीके से आप कहते हो it will be decreasing. कैसे डिक्रीज कर रहा है ये नहीं पता, क्या एग्जैक्ट फॉर्मूला नहीं पता, बट हाँ यहाँ पे इनवर्स रिलेशन है, एक के बढ़ने से दूसरा घटेगा। टेम्परेचर बढ़ाओ विस्कोसिटी घटाओ, है ना, यानी कि टेम्परेचर को बढ़ाओ, लिक्विड्स में है ये, टेम्परेचर बढ़ाओ विस्कोसिटी घटाओ, ठीक है ना, विस्कोसिटी यहाँ पे घट जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है ना, temperature increase viscosity decrease. Liquids में है, लिक्विड्स में याद रखना, ये लिक्विड्स में है, पानी में है ना, डिफरेंट डिफरेंट सॉल्यूशंस में जो लिक्विड फॉर्म में है उनमें है ये। और उसी के साथ अगर हम गैस की बात करें, गैशियस में यानी कि हमारे पास कोई गैस है, किसी कंटेनर में पड़ी है, उसमें भी विस्कोसिटी होता है, उसमें उल्टा है, इसमें ऑलरेडी हमारी जो विस्कोसिटी है अगर हम ध्यान से देखेंगे, जैसे हमने पीछे देखा था डिक्रीज हो रही है, इसमें ऑलरेडी हम समझ सकते हैं कि यहाँ पे पिछले वाले केस में तो घट गई थी, बट इस केस में हम लोग कहेंगे कि ये बढ़ गई है, ठीक है ना, ओके, क्योंकि ऑलरेडी गैशियस जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो काफी स्पीड से होते हैं, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे उनकी वेलोसिटी बहुत बढ़ जाती है, it leads to high viscosity. High molecular motion की वजह से इसकी विस्कोसिटी बढ़ जाती है। तो आप कह सकते हो मॉलिक्यूलर मोशन बढ़ने के कारण, है ना, मॉलिक्यूलर स्पीड बढ़ जाने के कारण, तो यहाँ पे जो मॉलिक्यूलर स्पीड है वो इंक्रीज कर जाती है, जिसकी वजह से हाई विस्कोसिटी जनरेट होती है। यानी गैस उल्टा बिहेव करता है, लिक्विड और गैस का बिहेवियर अलग है, है ना। यानी कि अगर मैं ध्यान से देखूं, अगर लिक्विड की बात करूं तो उल्टा है गैशियस बिहेवियर से, तो यानी कि लिक्विड में अगर आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो विस्कोसिटी घटा रहे हो, ठीक है ना। यहाँ पे अगर आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी बढ़ जाएगा। तो गैशियस में और लिक्विड्स में थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे आपको जरूर नजर आएगा। यहाँ इन दोनों में नहीं बनती है भाई, अलग अलग है दोनों का behaviour. The coefficient of viscosity for a hot air, air क्या है, गैशियस है, हॉट एयर की विस्कोसिटी ऑब्वियसली कोल्ड एयर से ज्यादा होगी। तो यहाँ पे सवाल यही पूछा गया है हॉट एयर की विस्कोसिटी के बारे में। The coefficient of viscosity for hot air, गर्म हवा, गर्म हवा की विस्कोसिटी ज्यादा होगी, मॉलिक्यूलर मोशन ज्यादा होगा, हम लोगों ने अभी डिस्कस किया था, तो greater than the coefficient of viscosity for the cold air. तो ये बहुत ईजी सवाल है, एकदम सिंपल है ना, एकदम हलवा है ना, जो भी आप कहना चाहो, जो भी आप प्यार से इसको बोलना चाहो, बहुत ही मासूम, बहुत ही शरीफ, बहुत ही सीधा साधा सा सवाल जिसमें गलती होने के चांसेस बहुत कम है। अगर आप इसको गलत करोगे तो फिर अपनी वजह से करोगे, जानबूझ के गलत कर सकते हो या फिर अपनी लापरवाही से गलत कर सकते हो, क्योंकि ये सवाल इतना आसान है, ठीक है। अगर आपको पता है तो आप डायरेक्टली आंसर कर दोगे। हाँ, अगर आप भूल गए एग्जाम में कि आपको कुछ ऐसा पढ़ाया गया था, आपको गैस का विस्कोसिटी के बारे में पढ़ाया गया था, या फिर आप पढ़ के ही नहीं गए, तो, तो आप गलत करोगे। पर याद रखना भैया, ऐसे याद रख लेना, टेम्परेचर बढ़ता है ना, गैस के मॉलिक्यूल बौखला जाते हैं, इधर भागता है उधर भागता है, विस्कोसिटी ओवरऑल उसकी बढ़ जाती है। लिक्विड में ऐसा नहीं है, लिक्विड लेस विस्कस हो जाता है, ठीक है।
अगला सवाल एक और बहुत काम का सवाल है जो मैकेनिक्स को मिला के बनाया गया है, यानी कि यहाँ पे ये सवाल मेरा पर्सनल फेवरेट रहा क्योंकि यहाँ पे इस सवाल में दो चीजों को आपस में ज्वाइन करके एक क्वेश्चन को बनाया गया है। सवाल को पहले अच्छे से पढ़ेंगे तभी अटेम्प्ट करेंगे, बिना पढ़े सवाल अटेम्प्ट करना बहुत ही बड़ा क्राइम है भैया, बहुत ही बड़ा गुनाह है, ठीक है ना। मेरे हिसाब से कोई आज़ादी नहीं है उस गुनाह की, आपको जेल हो जानी चाहिए, ठीक है। <laughs> अगर आप बिना पढ़े सवाल को सॉल्व करते हैं, ठीक है ना। यहाँ जेल का मतलब क्या है, बच्चे के लिए जेल क्या है, बच्चे की जेल का मतलब है यहाँ पे वो अपने ही कंसेप्ट में कैद हो जाता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे सवाल पढ़ो और उसके बाद उस पर टूट पड़ो, पहले सवाल पढ़ो फिर टूट के पढ़ो। अगर बिना टूट के, अगर पहले टूट के पढ़ जाओगे तो सवाल तुम्हें पकड़ लेगा भाई, ठीक है ना, कैद हो जाओगे अपने ही थोटों में, अपने ही विचारों में। तो बेस्टर है पहले सवाल पढ़ो, ध्यान से देखो। A ball of density sigma and radius r is dropped on the surface of a liquid of density rho from a certain height. If speed of the ball does not change even on entering in liquid and the viscosity of the liquid is जो भी है हमारी, अ, ईटा है, then the height from which ball is dropped. पहले तो सवाल का मतलब नहीं समझ में आया तो बहुत ध्यान से समझने की बात है कि ये क्या कहना चाहता है। वो कह रहा है यार आप ना एक कंटेनर ले लो, कुछ भी ले लो जिसके अंदर लिक्विड है, है ना, इसके अंदर हम अपना लिक्विड कंसीडर कर लेते हैं और ऊपर से किसी ऑब्जेक्ट को यहाँ पे गिरा रहे हैं और ऑब्जेक्ट कितनी हाइट से गिर रहा है हमें नहीं पता, यही हमें निकालना है। ऑब्जेक्ट किसी हाइट से गिर रहा है नहीं पता तो कुछ तो मानना पड़ेगा ना, ये अगर हमें निकालना है तो उसको कुछ तो मानना पड़ेगा। अपन मान लेते हैं ये एच हाइट से गिर रहा है, तो यहाँ इसकी इनिशियल स्पीड हम ले लेते हैं जीरो, यहाँ जाते जाते इसकी स्पीड कितनी हो जाएगी। अब आप लोग काइनेमेटिक्स यूज कर रहे हो, वर्क एनर्जी यूज कर रहे हो तो गलत है, क्योंकि आपको ये चीज़ रट जानी चाहिए। मैंने बहुत सारे सवालों में कराया है, कोई ऑब्जेक्ट अगर ऊपर से गिरता है, एच हाइट से नीचे गिरता है, तो एच हाइट नीचे आने के बाद ग्रेविटी की वजह से रूट टू जी एच उसकी स्पीड हो जाती है। इक्वेशन ऑफ मोशन से आया है v square is equal to U square plus two A S. खुद अप्लाई करो, याद रखो, मैं बार बार नहीं कराऊंगा, कराऊंगा तो आपको आदत पड़ जाएगी, आदत पड़ जाएगी तो एग्जाम में नंबर नहीं आएंगे, नहीं आएंगे तो फिर मेरे पढ़ाने का फायदा नहीं होगा। सो मैं आपको यही याद कराऊं, किसी ऑब्जेक्ट को जीरो इनिशियल स्पीड से छोड़ोगे, एच हाइट नीचे आने पे रूट टू जी एच हो जाएगी, पता होना चाहिए, अब तक तो पता होना ही चाहिए। यानी कि सर इसकी स्पीड टकराने से पहले रूट टू जी एच हो जाएगी। कमाल की बात है, वो कहता है टकराने के बाद भी स्पीड बदलती नहीं है, यानी कि यही इसकी टर्मिनल स्पीड बन जाती है। कह रहा है देखो ध्यान से, वो बोल रहा है एक बॉल है जिसकी डेंसिटी हम लोगों को दे रखी है, यहाँ ऑब्जेक्ट की डेंसिटी सिग्मा है और रेडियस मेरा आर है, it dropped on a surface of a liquid of density. यहाँ लिक्विड की डेंसिटी रो दे रखी है, थोड़ा सा उल्टा है हिसाब किताब, हम लोग पहले उल्टा करते थे, यहाँ थोड़ा सा उल्टा है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट की डेंसिटी सिग्मा है और लिक्विड की रो है, ऑब्वियसली यहाँ पे सिग्मा रो से बड़ा होगा तभी तो काम बनेगा।
Now if ball speed does not change on entering the liquid, देखो कह रहा है जो स्पीड है वो बदल नहीं रही है, यानी कि अंदर आने के बाद भी सेम स्पीड बरकरार रखता है, यानी कि यही स्पीड जिस स्पीड से वो एंटर कर रहा है लिक्विड के अंदर घुस रहा है, जिसमें वो एंट्रेंस ले रहा है लिक्विड के अंदर घुस जाता है, क्या उसी स्पीड को हम लोग टर्मिनल स्पीड कह सकते हैं? क्या यही मेरी टर्मिनल स्पीड नहीं हो जाएगी? यानी कि रूट टू जी एच को हम लोग टर्मिनल स्पीड बोल दें तो कोई हर्ज तो नहीं है। यानी कि हम इसको लिख दें टू बाय नाइन और इसको लिख दें आर स्क्वायर जी और डिवाइडेड बाय ईटा, और अगर हम ध्यान से देखें सिग्मा माइनस रो कर रहा हूं यहाँ पे, फर्क है ना बेटा, पहले क्वेश्चंस करते थे तो रो माइनस सिग्मा लिखते थे क्योंकि रो ऑब्जेक्ट की डेंसिटी थी। यहाँ सवाल में अगर वो बदल के दे दे तो हम लोग घबरा तो नहीं जाते, ठीक है ना, कोई बात नहीं, ऐसे हो सकता है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ठीक है, यहाँ सिग्मा माइनस रो लिख दिया, ऑब्जेक्ट की डेंसिटी सिग्मा, फ्लूइड की डेंसिटी रो। हमें तो ये पता होना चाहिए कि ये ऑब्जेक्ट है और ये फ्लूइड है, और ऐसा ही क्वेश्चन में दिया है, ठीक है ना, हमें तो ऑब्जेक्ट माइनस फ्लूइड पता है। अब जरा इनको आपस में इक्वेट कर दो बेटा, ये तो बहुत आसान है ना, इसको और इसको जस्ट स्क्वायर कर दूं तो यहाँ से टू जी एच बन जाएगा और यहाँ से आ जाएगा, मैं सबका स्क्वायर कर रहा हूँ, two by nine R square G divided by eta और सिग्मा माइनस रो। देखो लेफ्ट साइड स्क्वायर किया अगर मैंने तो अंडर रूट हटाए तो राइट साइड इस पूरी चीज का स्क्वायर हो गया होगा, हो गया होगा, ऐसा ही हुआ होगा, है ना। और अब हमें चाहिए क्या, हमें तो एच से मतलब है, हमें मतलब है एच से, हम निकालना चाह रहे हैं एच को, तो हम ये टू जी को राइट साइड डिवाइड करेंगे। राइट साइड देखो टू जी का भी स्क्वायर है, तो ये टू जी, यहाँ पे टू जी का स्क्वायर है, डिवाइड होगा तो नीचे अगर आप ध्यान से देखोगे ये नीचे चला जाएगा डिवाइड में, यानी कि जब हम एच से एच यहाँ रखेंगे, टू जी से डिवाइड करेंगे, ऊपर टू जी का स्क्वायर है और नीचे टू जी आ जाएगा, यानी कि ऊपर बचेगा टू जी। आप ऐसे लिख लो, चलो टू जी का square divided by two G, है ना, इस टू जी को नीचे ले गए, बाकी सबको ब्रैकेट में रहने दो, मैं ब्रैकेट से बाहर टू जी को ले आया था, बाकी सब अगर आप यहाँ ध्यान से देखोगे बचेगा वही आर स्क्वायर ईटा, है ना, और जी भी है, और यहाँ पे सिग्मा माइनस रो है, ठीक है ना, और इस पूरे का स्क्वायर है, यही तो हुआ ना, ठीक है ना, बहुत आसान है बेटा। टू जी का स्क्वायर मैंने बाहर ले लिया ताकि टू जी से डिवाइड करूं, ये नीचे टू जी है, टू जी का स्क्वायर है तो ऊपर टू जी बचेगा, यानी कि ऊपर बचा टू जी और ब्रैकेट में बचा आर स्क्वायर, ठीक है ना, जी को हम बाहर ले जा चुके थे, जी को दोबारा हमने लिख के गलती कर दी ना यहाँ पे, ठीक है ना, चलो मैं इसको हटा देता हूँ, हो जाती है छोटी छोटी गलतियाँ हो जाती है, बट ध्यान से इसको बाद में एलिमिनेट जरूर कर लेना भाई। यहाँ से हम ऑलरेडी टू को बाहर ले जा चुके थे, तो यहाँ से R square by eta sigma minus rho आएगा, जी नहीं आएगा, जी बाहर ले जा चुके हैं, जी ले जा चुका था बाहर में, है ना, ओके, जी मैं ले जा चुका था, मैंने गलती से जी भी लिख दिया था, पर मैं उसको बाहर ले जा चुका था, सिर्फ आर स्क्वायर बचेगा, sigma minus rho divided by eta और इसका कंप्लीट स्क्वायर।
अब अपना आंसर आप लोग यहाँ ध्यान से देखो, एक नाइन ज़रूर लिख लेना नीचे, नाइन भूल गया मैं, क्या हो रहा है आज, ठीक है ना, हो जाता है। देखो थोड़ा दूर से देखो तो समझ में आता है कुछ भूल गए। हाँ अब देख लेता हूँ मैं, टू बाय नाइन, टू तो बाहर ले जा चुके हैं, नाइन है नीचे, ठीक है सही है, एक नाइन भी है नीचे। ओके, क्या यही आंसर आ रहा है? कौन सा आंसर आ रहा है? मुझे तो ये लास्ट ऑप्शन नजर आ रहा है, आप देखो ध्यान से, बिल्कुल सामने सामने रखा हुआ है, ठीक है। क्रॉस चेक करना एक बहुत बढ़िया तरीका होता है, कभी भी सवाल सॉल्व कर लो। आप देख रहे हो आपके सामने खड़े खड़े मैंने इस क्वेश्चन में दो बार एक गल, गलती की, बट मैं जरूर चेक जरूर करता रहता हूँ, लिखने के बाद भी चेक करता हूँ, ठीक है ना। गलतियाँ हम करेंगे तभी तो हम इंसान हैं, नहीं तो भगवान नहीं कहलाएँगे, पर हमें गलतियाँ सुधारनी भी आनी चाहिए, ठीक है। कोशिश करो जितनी कम गलतियाँ करें उतना अच्छा होता है, ठीक है। मेरी बात अलग है, मैं तो बोर्ड पे लिख रहा हूँ, आप लोगों को नोटबुक पे लिखना है, आपको पेज पे लिखना है, वहाँ फिर भी आप गलतियाँ कम कर सकते हो, बट फिर भी जब भी करो, ठीक है, ओवर कॉन्फिडेंट ना होके जाएं, एक बार ज़रूर रीचेक कर लें, ओके। चलो जी, ये हो गया हमारा, हम लोगों ने इसका आंसर निकाल लिया, बिल्कुल ये ऑप्शन मैच कर रहा है, बिल्कुल सही है। आगे बढ़ सकते हैं। Terminal velocity with distance and time. भाई ये टर्मिनल वेलोसिटी नहीं, एक्चुअली वेलोसिटी का वेरिएशन है। कहने का मतलब है अगर किसी ऑब्जेक्ट को हम गिराते हैं ऊपर से, मान लो जीरो स्पीड से गिरा रहे हैं, इनिशियल स्पीड जीरो है और ये मीडियम में है, ये ऑब्जेक्ट किसी मीडियम है, किसी फ्लूइड में है, और ऑब्जेक्ट की जो डेंसिटी है, मैं ऑब्जेक्ट की डेंसिटी को रो मान के चल रहा हूँ, और फ्लूइड की जो डेंसिटी है, ठीक है ना, फ्लूइड की जो डेंसिटी है उसको सिग्मा ले रहा हूँ, ये डेंसिटी के लिए दिया है मैंने, ठीक है ना, दोनों की डेंसिटीज मैंने दे दी, ओके। और ऑफ कोर्स यहाँ पे ऑब्जेक्ट की डेंसिटी को मैं फ्लूइड की डेंसिटी से ज़्यादा मान रहा हूँ। तो ऐसे केस में इसकी इनिशियल स्पीड जीरो है, पर नीचे जाते जाते स्पीड बढ़ती है, आपको याद है ना, नीचे जाते जाते स्पीड बढ़ती है और एक जगह पे स्पीड मैक्सिमम हो जाती है। इसी मैक्सिमम स्पीड को हम टर्मिनल वेलोसिटी कहते हैं। फिर ये क्या हो जाती है, कांस्टेंट स्पीड से ही जाता है, यानी कि ऑल the time ये टर्मिनल स्पीड से ही नीचे गिरता है। तो फिर नई स्पीड चेंज करती है इसकी, फिर नई स्पीड बदलती, फिर स्पीड इसकी कांस्टेंट रहती है, ठीक है। तो आप देख सकते हो पहले स्पीड बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, फिर कांस्टेंट हो गई। बट अगर आप एक्सेलरेशन की बात करोगे, एक्सेलरेशन नीचे जाते जाते, अभी एक्सेलरेशन आपका यहाँ पे पता है मैक्सिमम होता है, नीचे जाते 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 एक्सेलरेशन डिक्रीज होता है, जीरो हो जाता है फाइनली। यहाँ पे डिक्रीज होता होता यहाँ एक्सेलरेशन जीरो हो जाता है, नेगेटिव कभी नहीं है। नेगेटिव का मतलब ये नहीं है कि आपको उसे डाउनवर्ड डायरेक्शन तो आप नेगेटिव लेते थे, यहाँ कहने का मतलब है वो हमेशा वेलोसिटी की डायरेक्शन में है। आप डाउनवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव ले लो तो आपकी वेलोसिटी भी पॉजिटिव, एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव। हाँ, अगर आप डाउनवर्ड डायरेक्शन को नेगेटिव ले रहे हो तो दोनों नेगेटिव। कहने का मतलब है एक्सेलरेशन हमेशा स्पीड की डायरेक्शन में है, वेलोसिटी की डायरेक्शन में, ठीक है ना। Acceleration is always in the direction of velocity, speed की तो कोई डायरेक्शन होती नहीं, वेलोसिटी बोलना चाहिए। तो acceleration always in the direction of velocity, यानी कि वो हमेशा नीचे है। सबसे ज्यादा एक्सेलरेशन ऊपर था, नीचे जाते जाते घटते घटते जीरो हो गया। इसका ग्राफ सोचते हैं, आप टाइम के साथ भी देख सकते हो, डिस्टेंस के साथ भी देख सकते हो, दोनों ग्राफ सेम बनते हैं। हमें एग्जैक्ट ग्राफ नहीं चाहिए यहाँ पे, हमें सिर्फ एक अप्रोक्सीमेट ग्राफ चाहिए होता है।
तो यहाँ पे अगर मैं बात कर रहा हूँ speed versus distance, this is not terminal speed, this is just a speed. ये टर्मिनल स्पीड नहीं है, ये स्पीड है। जब वो कांस्टेंट हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी, तब आप जाके उसको टर्मिनल बोलोगे। यानी कि सबसे पहले ये कितनी थी, जीरो थी, और धीरे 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 बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है, और एक टाइम के बाद कांस्टेंट हो जाती है। तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके से आता है। आप देख सकते हो ये ग्राफ कैसा आता है, कुछ इस तरीके से आता है। इस ग्राफ का आप देख रहे हो स्लोप डिक्रीज कर रहा है। इस ग्राफ का स्लोप देता क्या है, एक्सेलरेशन देता है। इस ग्राफ का स्लोप क्या है अगर हम ध्यान से देखेंगे, नॉट एक्सेलरेशन एग्जैक्टली, क्योंकि यहाँ एक्स में बना है, टाइम में बना तो, तो एक्सेलरेशन कहते हैं, बट काइंड ऑफ एक्सेलरेशन ही देता है। तो आप देख सकते हो, ये ध्यान से देख सकते हो, तो ये आगे जाते जाते क्या होता जा रहा है, डिक्रीज होता जा रहा है। सो क्लियरली आप देख सकते हो यहाँ पे मैं स्लोप को एक्सेलरेशन क्यों नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि ये वी टी में नहीं है, we x में है। यहाँ टी होता तो आप इसको एक्सेलरेशन कह सकते थे। दिस इज नॉट एक्सेलरेशन, क्योंकि acceleration v d v by d x होता है, ठीक है ना। पर d v by d x तो घट ही रहा है, आप देख सकते हो d v by d x घट रहा है, इसलिए इसका एक्सेलरेशन भी कम होता जा रहा है। और फाइनली ये एक वेलोसिटी अटेन कर लेता है, दिस इज टर्मिनल वेलोसिटी। ये जो मैक्सिमम वेलोसिटी यहाँ पे मिल रही है ना, थोड़ी देर के बाद इसी मैक्सिमम वेलोसिटी को आप वी टी कह रहे हो, यानी कि टर्मिनल वेलोसिटी कह रहे हो। टाइम के साथ भी ग्राफ ऑलमोस्ट सेम बनता है, हमें कुछ वैल्यूज वगैरह नहीं निकाल के दिखानी है, हमें जस्ट इसका डिपेंडेंस चेक करना है। तो यानी कि अगर आप वेलोसिटी वर्सेस टाइम की बात करते हो तो भी आप इसी तरीके का ग्राफ एक्सपेक्ट करो, वो भी ऐसा ही आएगा, यानी कि थोड़ी देर बाद जाके वेलोसिटी उसकी कांस्टेंट हो जाएगी। तो यहाँ पे जाके इसकी वेलोसिटी थोड़ी देर बाद जाके कांस्टेंट हो जाती है और इसको हम क्या बोलते हैं, टर्मिनल वेलोसिटी। एक्सेलरेशन पे आप चर्चा करो तो उल्टा रिलेशन होना चाहिए, है ना। अगर आप एक्सेलरेशन पे चर्चा करते हो तो एक्सेलरेशन पहले मैक्सिमम होता है, फिर थोड़ी देर बाद जीरो हो जाता है। तो एक्सेलरेशन वर्सेस टाइम या पोजीशन की आप बात करोगे तो एक्सेलरेशन पहले हमारा मैक्सिमम था और थोड़ी देर बाद जाते जाते ये कहीं ना कहीं जीरो से कट करता है। यहाँ पे एक्सिस पे एक्सेलरेशन कभी ना कभी जाके जीरो हो जाएगा, ठीक है। चाहे आप पोजीशन से कहो या टाइम से कहो, दोनों से, चाहे मैं एक्स की बात करूं या फिर टी की बात करूं, मतलब इस डायरेक्शन की बात करूं या टी की बात करूं, पोजीशन या टाइम, दोनों के साथ एक्सेलरेशन आपका घटता ही जा रहा है, ठीक है। सो आप ये भी याद रख सकते हो, आप इस तरीके से इन ग्राफ को देख सकते हो। ये आया हुआ क्वेश्चन है, एक आध बार पूछा जा चुका है इस तरीके से, ठीक है ना। सो वेलोसिटी पोजीशन या वेलोसिटी टाइम के साथ आपको ग्राफ पता होना चाहिए। कोई भी ऑब्जेक्ट फ्री फॉल कर रहा है, यहाँ पे हम लोग ये चीज कंसीडर कर सकते हैं। अब यहाँ इसको खाली फ्री फॉल नहीं कह सकते क्योंकि यहाँ विस्कस फोर्स भी है। फ्री फॉल का मतलब होता है सिर्फ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का लगना, पर यहाँ ये एग्जैक्टली फ्री फॉल नहीं है क्योंकि यहाँ पे विस्कस ड्रैग भी मौजूद है, प्रेजेंट है। विस्कस ड्रैग अपना खेल खेलेगा यहाँ पे। यहाँ पे आप सिर्फ ग्रेविटी की वजह से नहीं गिर रहे, ठीक है ना। और आज मैं बार बार बता चुका हूँ, अच्छी बात है नहीं गिर रहे खाली ग्रेविटी की वजह से, नहीं तो बरसातों से नफरत हो जाती है हम लोगों को, ठीक है ना। ओके, चलो भाई, I think ये बात समझ में आ गई है, हम आगे बढ़ते हैं। अगला एक टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही मजेदार, और इस टॉपिक का जो नाम है वो है सरफेस टेंशन, ठीक है। सरफेस पे उत्पन्न होने वाली टेंशन को सरफेस टेंशन कहते हैं। जब ये वर्ड आपके सामने आता है टेंशन, तो टेंशन कुछ ना कुछ फोर्स से रिलेटेड है और सरफेस, तो दोनों को कंबाइन करके आप समझ सकते हो कोई एक टर्म बनती है सरफेस टेंशन, यानी कि ये सरफेस फिनोमिना है, ये सरफेसेस पे उत्पन्न होता है। तो सरफेस का मतलब क्या है, जैसे मेरे पास एक ग्लास में पानी है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है ना, ये पानी है। इस पानी की सरफेस की अगर मैं बात करूँ, सरफेस का मतलब वो होता है जो दो मीडियम के कांटेक्ट में होती है, यानी कि अगर आप ध्यान से देखोगे इस पानी के अंदर आप देख सकते हो, इसके अंदर हम बोल सकते हैं अगर ये वाटर है तो इसके अंदर बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे। तो सरफेस का मतलब हो सकता है जहाँ से देखो मैं इसको ऊपर से छू सकता हूँ, ये इसकी सरफेस है, जो मैं इसको टच कर रहा हूँ ये इसकी सरफेस है, क्योंकि इस हिस्से से, यानी कि अगर हम ध्यान से देखेंगे, मैं इसको ऐसे कंसीडर कर रहा हूँ ना, जहाँ मैंने इसको छुआ, ये आपका है ना, ये जो डिस्क जैसा बन रहा है, इसके नीचे अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ वाले मॉलिक्यूल को क्या दिखेगा, ऊपर दिखेगी एयर और नीचे क्या दिखेगा इसको वाटर। तो यहाँ वाले मॉलिक्यूल के लिए दो अलग-अलग मीडियम को ये सेपरेट कर रहा है। Surface is something that separates two medium. Surface वो चीजें हैं दो जो मीडियम को अलग-अलग करती हैं, उसको हम सरफेस कहते हैं, जो दो मीडियम के कांटेक्ट में होती हैं। आप देख सकते हो इसके ऊपर क्या है एयर, नीचे क्या है वाटर। तो this is the surface, है ना। So surface separates two different medium. Surfaces क्या करती हैं, it surface क्या करती हैं, surfaces separates two different mediums, ये दो मीडियम को अलग करती हैं। जनरली हम लोग उनको सरफेस बोलते हैं जो एक एयर में होती है। एक सरफेस यहाँ पे सरफेस की बात करें, उनमें से एक मीडियम हम यहाँ पे जनरली किसको कंसीडर कर लेते हैं, एयर को, दूसरा ऑब्जेक्ट को। तो हम लोग जब फिजिक्स में या जनरली हम डेली रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो हम लोग बात करते हैं वो ये कहते हैं कि सरफेस का मतलब ये है कि जो एक एयर हो और दूसरी साइड दूसरा ऑब्जेक्ट हो। बट वैसे सरफेस का मतलब होता है जो दो मीडियम को सेपरेट करे। इसको इंटरफेस भी कह सकते हैं, सरफेस भी कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखेंगे सरफेस पे एक टेंशन उत्पन्न होती है, इसको बोलते हैं सरफेस टेंशन, ठीक है। सो आप एक चीज याद रखना, आपने कई बार ऐसा देखा होगा, आई थिंक आप लोगों ने देखा हो, बस मैंने तो बहुत बार देखा है, बारिशों के टाइम पे कभी-कभी क्या होता है, मच्छर वगैरह पानी की बूंदों पे पा, पानी बिखरा होता है उसके ऊपर बैठते हैं, बूंदों पे तो नहीं, पानी के ऊपर बैठे होते हैं, या फिर नदी पे भी आप देखोगे आराम से तैर रहे होते हैं, मच्छर डूबते नहीं है, है ना। देखा आपने कभी भी मच्छरों को या फिर इंसेक्ट्स को बहुत आराम से आप देखोगे, वो एक स्टिल वाटर पे आप ध्यान से देख रहे हैं, जैसे पॉन्ड होता है, लेक होता है, आराम से बैठे होते हैं, डूबते नहीं है, है ना। आप देखोगे आराम से वो क्या करते हैं, वो आराम से बैठे होते हैं, है ना, ठीक है ना, ऐसे ऐसे मच्छर होते हैं, ठीक है ना, ये डंक होता है उनका, है, आराम से उनकी लेग्स इस तरीके से रेस्ट पे होती है, ठीक है ना। बहुत अच्छा मच्छर तो नहीं बनाया मैंने, <laughs> ठीक है, थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लेना। मच्छर हो गया, स्पाइडर्स हो गई, वो पानी की सतह पे चल भी लेती हैं कई बार, आप सोचते हो वो डूबती क्यों नहीं है, है ना। तो यहाँ पे मस्किटोज हो गए, है ना, मस्किटोज हो गए और स्पाइडर हो गई, ठीक है ना। ये क्या करते हैं, आराम से वाटर की सरफेस पे बैठे रहते हैं और डूबते नहीं है, ठीक है। हालाँकि आप लोग एक एक्सपेरिमेंट खुद भी करके देख सकते हो, मैंने किया हुआ है, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, जैसे ये पानी है ना, ठीक है, तो इसके ऊपर क्या कर सकते हो, इसकी सरफेस पे ना आप निडल रखो। अब निडल मतलब सुई, सुई तो आप कहोगे सर आयरन की होती है, वो तो डूब जाएगी, बट अगर आप बहुत केयरफुली रखते हो ना तो उसके ऊपर तैरती रहती है। कभी करके देखना, मैंने किया था एक बार, मुश्किल होता है रखना, बट इसके लिए आप ये कर सकते हो, आप एक बटर पेपर, बटर पेपर देखा, पतला सा पेपर होता है, उसको सरफेस पे रखो और उसके ऊपर निडल रख दो, और बटर पेपर थोड़ी देर बाद बैठ जाता है, निडल तैरती रहती है, ठीक है ना। मतलब मेरे पास यहाँ निडल नहीं है, पर मेरे पास यहाँ पे कुछ और है, ये टूथपिक जैसे होता है वैसे ही है, निडल जैसे ही है। तो अगर आप ऐसे बहुत ध्यान से रखोगे ना तो वो आपको ऐसे तैरती हुई नजर आएगी, इसके सरफेस पे वो डूबेगी नहीं, ठीक है ना। वो इसके सरफेस पे तैरेगी, वो आपको डूबती हुई नजर नहीं आएगी। यानी कि वो कैसे तैर लेती है सर, उसकी डेंसिटी तो ज्यादा है, है ना, वो कैसे तैर लेती है? यानी कि एक निडल, ठीक है, अगर आप अगर एक निडल की बात करते हैं, यानी कि एक सुई की बात करते हैं जो कि आयरन की बनी है, आयरन निडल की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, वुड की नहीं। मैंने तो यहाँ टूथपिक डाला था दिखाने के लिए, इलस्ट्रेशन के लिए, बट आप इस तरीके से अगर आप एक निडल को भी रखते हैं तो वो तैरती रहती है, ठीक है ना। एक निडल को आप रखते हो इस तरीके से, ठीक है ना, एक निडल आप ऐसे रख सकते हो। तो ये निडल क्या होती है, आयरन नेल या निडल, है ना। नेल थोड़ा सा भारी हो जाता है, आप निडल की बात करो, सुई की बात करो, ठीक है ना, जो छोटी सी सुई होती है, सुई धागे वाली सुई होती वो आयरन की है, अगर आप तेजी से छोड़ोगे तो सिंक कर जाएगी, बट ये क्या कर रही है, फ्लोट कर रही है। तो ये फ्लोट कैसे कर रही है, जबकि हमारी जो डेंसिटी है निडल की वो किससे ज़्यादा है, वाटर से है, पर स्टिल ये तैर रही है। तो ये भी ऐसी तैर रही है, ये भी सरफेस टेंशन की वजह से तैर रही है। तो ऐसा क्या है सरफेस टेंशन में? सरफेस टेंशन का मतलब है जो सरफेसेस होती हैं वो खिंचाव महसूस करती हैं। जैसे मैं यहाँ पानी की सतह दिखाता हूँ आपको, तो ये जो पानी होता है ना, इसमें अगर आप थोड़ा ध्यान से ग्लास में पानी डालते हो, सीधा पी जाते हैं, प्यास लग रही होती है, कभी ध्यान दिया हो तो इसकी जो सतह है एकदम खिंची हुई मेम्ब्रेन की तरह, जैसे कोई किसी ने खींच के रखी हुई है, ठीक है ना, एक मेम्ब्रेन, खिंची हुई मेम्ब्रेन की तरह। मेम्ब्रेन का मतलब जैसे देखो ये गुब्बारा है मेरे पास, अगर मैं इसको ऐसे खींचता हूँ, है ना, ये ऐसे खींचता हूँ तो ये एक मेम्ब्रेन सा बन जाता है। This is the membrane, है ना। आप देख सकते हो, इसको ऐसे दबा सकते हो, ऐसे ट्रैम्पोलिन नहीं होता, है ना, देख सकते हो, है ना, खिंचाव सा महसूस करते हैं ना, ऐसे रबड़ सा है ये, है ना, आप देख सकते हो, ये खिंची हुई महसूस करती है, ऐसे खिंची हुई सरफेसेस ऐसे खिंचाव महसूस करती हैं। जो वाटर की सरफेस है वो भी ऐसे खिंचाव महसूस कर रही है, वो जितना ज्यादा खींच सकती है वैसा खींचने की कोशिश कर रही है। अब क्यों कर रही है सर, ऐसा क्यों है? सरफेसेस एक मेम्ब्रेन की तरह है, पर क्यों है? तो पहले तो हम लिख लेते हैं सरफेसेस कैसा फील करती हैं। Surfaces feels like a stretch membrane, surfaces are like surfaces are like stretched, stretch का मतलब खिंचाव वाला, है ना, स्ट्रेच मेम्ब्रेन्स, स्ट्रेच मेम्ब्रेन्स की तरह है, जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया है ना, रबर को मैंने जैसे अभी खींच के दिखाया था, बिल्कुल ऐसी सरफेसेस हमेशा ऐसे खिंचाव सा महसूस करती हैं, ऐसे खिंची खिंची महसूस करती हैं। तो सरफेसेस कुछ इस तरीके से होती हैं, ठीक है। ऐसा क्यों होती है, इसका रीजन क्या है सर? होती तो है, पर ऐसा क्यों होती है, वाई, है ना। आप सोचोगे सर ऐसा क्यों हो रहा है, वाई, इसका रीजन क्या है? तो इसका रीजन हमें समझना पड़ेगा। वो इसका रीजन थोड़ा मॉलिक्यूलर लेवल पे जाता है। आप इतना समझना कि अगर आप इसके अंदर मॉलिक्यूल्स को कंसीडर करते हो, वाटर के अंदर इसके मॉलिक्यूल्स को कंसीडर करते हो, तो अगर आप कोई मॉलिक्यूल नीचे ले रहे हो तो वो बहुत सारे मॉलिक्यूल से सराउंडेड है, ठीक है ना, ये बहुत सारे मॉलिक्यूल से सराउंडेड है। तो जो इनर मॉलिक्यूल है, जो नीचे अच्छा खासा नीचे वाला मॉलिक्यूल है, इसकी पोटेंशियल एनर्जी बहुत ज़्यादा नेगेटिव में होती है। पोटेंशियल एनर्जी कैसी होती है, मान लो इसकी पोटेंशियल एनर्जी वेरी लो, ठीक है ना, इसकी लो पोटेंशियल एनर्जी है क्योंकि ये जितने मॉलिक्यूल से इंटरेक्ट करेगी उसके आसपास बहुत सारे मॉलिक्यूल हैं, वो हर तरफ से, चारों तरफ से, चारों नहीं हर तरफ से, हर तरफ से, चाहे मैं इधर से देख लूं, इधर से देख लूं, आगे से देख लूं, ऊपर से देख लूं, वो मॉलिक्यूल हर तरफ से घिरा हुआ है बहुत सारे मॉलिक्यूल से। और ये एक मॉलिक्यूल के साथ पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव शेयर करता है। अट्रैक्टिव फोर्सेस हमेशा नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी देते हैं, अट्रैक्टिव फोर्सेस हमेशा नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी देते हैं। तो जितने ज़्यादा मॉलिक्यूल से ये घिरा हुआ है उतनी ही ज़्यादा नेगेटिव है इसकी पोटेंशियल एनर्जी। तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी वेरी लो है, है ना। अगर हम नेगेटिव में बात करें तो इसकी नेगेटिव में बहुत ज़्यादा होगी, मान लो माइनस टू हंड्रेड जूल, तो आपको बहुत ज़्यादा है सर, है ना। तो अगर आप ध्यान से देखोगे इसकी पोटेंशियल एनर्जी लो है क्योंकि ये ज़्यादा मॉलिक्यूल से घिरा हुआ है। क्यों लो है ये भी लिख देता हूँ, because it is surrounded by many molecules, because it is surrounded by, ये बहुत सारे मॉलिक्यूल से सराउंडेड है, सराउंडेड बाय मेनी मॉलिक्यूल्स, हजारों लाखों मॉलिक्यूल इसके आसपास घूम रहे हैं, भटक रहे हैं। तो इसकी जितने ज्यादा मॉलिक्यूल से इंटरेक्शन होगा, एक मॉलिक्यूल से वो इंटरेक्ट करता है तो मान लो one joule, minus one joule energy है, ऐसे ही अगर हजार मॉलिक्यूल से इंटरेक्ट कर रहा है तो माइनस थाउजेंड जूल। तो इसका मतलब है जितने ज्यादा मॉलिक्यूल इसके आसपास होंगे उतनी नेगेटिव एनर्जी ज्यादा होगी। पर अगर आप सरफेस के किसी मॉलिक्यूल को ध्यान से देखते हो तो इसके नीचे तो मॉलिक्यूल हैं, आगे पीछे मॉलिक्यूल हैं, बट इसके ऊपर नहीं है। नो मॉलिक्यूल ऑफ वाटर, है ना, नो मॉलिक्यूल ऑफ फ्लूइड ले लेता हूँ, है ना, नो मॉलिक्यूल ऑफ फ्लूइड या फिर लिक्विड, यहाँ पे मैं लिक्विड ले रहा हूँ ना, यहाँ पे लिक्विड की बात कर रहा हूँ, नो मॉलिक्यूल ऑफ लिक्विड, ठीक है ना, ऑन अपर पॉइंट, है ना, तो इसके ऊपर यहाँ पे कोई मॉलिक्यूल नहीं है, यानी कि जो पानी का मॉलिक्यूल या लिक्विड का मॉलिक्यूल सरफेस पे है उसके नीचे तो मॉलिक्यूल्स हैं पर ऊपर नहीं है। तो इसकी कंपैरेटिवली पोटेंशियल एनर्जी कम नेगेटिव है, यानी कि एक्चुअली इसकी पोटेंशियल एनर्जी आप बोलोगे ज्यादा है। मैं आपको दो नंबर कंपेयर करने के लिए दूँ, मैं बोलूँ एक नंबर है माइनस थाउजेंड और दूसरा है माइनस टू हंड्रेड, कौन सा बड़ा नंबर है सोचो? डेफिनेटली माइनस टू हंड्रेड बड़ा है। वही हाल इस ऊपर वाले मॉलिक्यूल का हो रहा है। नीचे वाले मॉलिक्यूल से इसकी पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव तो हो रही है पर उतनी नहीं जितनी इसकी है। इसकी पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा कम है एज कंपेयर टू ये सरफेस के मॉलिक्यूल्स की। इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव तो है बट उतनी नहीं जितनी नीचे वालों की है। तो कंपैरेटिवली अगर आप कंपेयर करो, potential energy of surface molecules are high, है ना, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी क्या है, potential energy of surface molecules are high. Negative तो होती है बट हाई होती है, ज्यादा है। नीचे वाले मॉलिक्यूल्स की कम है, ऊपर वाले की ज्यादा है। सो बेटा कुदरत का एक नियम है, हमारी जो कुदरत है ना, जो हमारे भगवान ने बना के दी है, इसका एक नियम है, इसमें कभी भी कोई चीज एनर्जी पे नहीं रहना चाहती, हाई एनर्जी पे नहीं रहना चाहती। एक एग्जाम्पल देता हूँ आपको, ये पेन नजर आ रहा है, इस पेन को मैं छोड़ता हूँ तो ये नीचे क्यों आता है सोचो। इस पेन को नीचे छोड़ता हूँ, आप तो कहोगे ग्रेविटी की वजह से आ रहा है, बट अगर आप एनर्जी की टर्म्स में बताओ तो ये वो पेन नीचे इसलिए भी आ रहा है क्योंकि यहाँ इसकी पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा है, नीचे आने पे घट रही है। सोचो दिमाग से, कभी भी आप एक स्प्रिंग को खींचते हो तो उसकी एनर्जी ज़्यादा होती है, आप छोड़ते हो तो वो और नहीं खींचता, वो वापस आता है अपनी जगह पे, अपनी मीन पोजीशन पे वापस आता है। वो भी चाहता है अपनी एनर्जी मिनिमम करना। अगर मैं यहाँ गर्म पानी का ग्लास लेके आता हूँ, मैंने बोला इस ग्लास में गर्म पानी है, थोड़ी देर बाद ठंडा हो जाता है। क्यों? क्योंकि गर्म पानी ज़्यादा एनर्जेटिक है, गर्म पानी ज़्यादा एनर्जेटिक है, वो धीरे धीरे अपनी एनर्जी कम कर रहा है। तो कुदरत का नियम है कि एनर्जी को कम रखना चाहता है, हर ऑब्जेक्ट, हर चीज़ अपनी एनर्जी कम रखना चाहता है। केमिस्ट्री में आप पढ़ते हो कि एटम्स बॉन्ड फॉर्म करते हैं ताकि उनकी एनर्जी कम हो जाए, स्टेबल हो जाए। हर चीज़ स्टेबिलिटी चाहती है, स्टेबिलिटी चाहने के लिए एनर्जी का कम होना ज़रूरी है। तो दुनिया में हर चीज़ स्टेबल होना चाहती है। स्टेबिलिटी का नियम क्या है? स्टेबिलिटी तभी आएगी, स्टेबिलिटी है ना, फॉर स्टेबिलिटी है ना, फॉर स्टेबिलिटी आपकी एनर्जी कैसी होनी चाहिए? Energy of system should be minimum. आप कम से कम एनर्जी चाहते हो, ठीक है ना, energy of system should be minimum, ठीक है ना। तो मॉलिक्यूल्स भी लड़ाई कर रहे होंगे। सोचो मॉलिक्यूल्स की जगह आप हो, आप आपके दोस्त यार सारे बैठे हुए हैं, और मैं आपको बोलूं कि भैया आपको नीचे आना चाहिए, रहना मंजूर है या ऊपर?
आप कहोगे सर मुझे स्टेबिलिटी चाहिए, तो अगर आपको स्टेबिलिटी चाहिए तो आप नीचे रहना मंजूर करोगे या ऊपर? आप कहोगे सर मुझे तो नीचे रखो, मैं नहीं जा रहा ऊपर, ऊपर तो बहुत ज़्यादा एनर्जी है, मैं नहीं जा रहा, है ना? ऐसे ही बोलोगे ना। तो मॉलिक्यूल्स भी तो ऐसे ही करेंगे, मॉलिक्यूल्स में लड़ाई झगड़ा हो रहा है, वो कह रहे हैं मैं नहीं आऊँगा ऊपर, मैं नहीं आऊँगा, मैं नहीं आऊँगा, यानी कि कैसे तैसे वाटर को कुछ मॉलिक्यूल्स को तो ऊपर भेजना ही पड़ेगा ना, ऐसे तो बात बनेगी नहीं। अब सभी कह देंगे मैं नीचे रहूँगा तो कैसे बनेगा, तो कुछ मॉलिक्यूल्स को तो ऊपर आना ही पड़ेगा। अब जो बेचारे मॉलिक्यूल्स ऊपर आएँगे वो एक दूसरे से दूर दूर भागेंगे, क्योंकि सरफेस से कम से कम मॉलिक्यूल रहना चाहते हैं। तो एक्चुअली कम से कम मॉलिक्यूल रहना चाहते हैं, इसलिए मॉलिक्यूल बहुत दूर दूर भागते हैं एक दूसरे से। क्या करते हैं, दूर दूर भागते हैं ताकि कम से कम मॉलिक्यूल सरफेस पे आए, यानी कि कम से कम फौज को वो सरफेस पे रखता है, अपनी सेना में कम से कम भर्ती करता है जो सरफेस पे होती है, यानी कि कम से कम मॉलिक्यूल्स सरफेस पे आते हैं, जितने कम रह सकते हैं, इसलिए वो खिंचाव महसूस कर रही है सरफेस। अगर बहुत सारे मॉलिक्यूल आएँगे तो सरफेस खिंचाव महसूस नहीं करेगी, बट यहाँ पे कम से कम मॉलिक्यूल्स, क्योंकि मॉलिक्यूल्स चाहते हैं कि वो नीचे रहें ऊपर ना आए, तो बहुत ही कम number of man, very low number of molecules, very lesser number of molecules, बहुत ही लेस नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं जो सरफेस पे रहते हैं, बहुत कम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं जो सरफेस पे रहते हैं, इसलिए सरफेस खिंचा खिंचा महसूस करती है, है ना। ताकि स्टेबिलिटी रहे, स्टेबिलिटी के लिए for the sake of stability lesser number of molecules at the surface, that why it behaves like a stretch membrane. तो यहाँ मैं लिख सकता हूँ, ठीक है ना, तो यहाँ पे इसका रीजन समझ में आया, यही है, to have minimum energy, to have minimum potential energy. यहाँ पे जो ये एनर्जी है इसको हम पोटेंशियल एनर्जी बोल रहे हैं। Very few molecules, very few molecules stays at surface, stays at surface. तो सरफेस पे बहुत ही कम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आना चाहते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे जो हमारी कह सकते हैं ना, यहाँ पे जो मेम्ब्रेन है वैसा बिहेवियर हो रहा है, यहाँ पे खिंचाव महसूस कर रही है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जितना कुछ मैंने लिखा है, इतनी बड़ी कहानी लिखवाई, काफी थ्योरेटिकल पॉइंट्स लिखवाए, ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप इन नोट्स को जरूर सेव रखें और ये छोटे-छोटे पॉइंट्स बना लें, पॉइंटर्स बना लें, जिसमें आप लोग एग्जाम में जब क्वेश्चन देने जाएं तो आपको पता होना चाहिए as a reason reason form में भी कि सरफेस पे मॉलिक्यूल्स की एनर्जी कम है या ज़्यादा, यहाँ पे ज़्यादा है, इसलिए कम मॉलिक्यूल सरफेस पे रहते हैं ताकि पूरे सिस्टम की एनर्जी कम रहे, ठीक है ना। रहना तो पड़ेगा, किसी को तो आना ही पड़ेगा। अब सभी कहेंगे कि हम नहीं आ रहे सरफेस पे तो कैसे बात बनेगी, किसी को तो आना पड़ेगा, किसी को तो कुर्बानी देनी पड़ेगी। तो जो कुर्बानी है बहुत कम मॉलिक्यूल्स देते हैं और इसलिए वो खिंचा खिंचा महसूस करते हैं, ठीक है। और इस खिंचाव की वजह से ना सरफेस पे एक टेंशन डेवलप होता है, खिंचाव जैसे रबर बैंड जैसे है ना, ऐसे खिंचता है तो इससे एक, एक सरफेस टेंशन मौजूद हो जाता है, खिंचाव महसूस होता है, एकदम स्ट्रेचिंग सा महसूस होता है।
इससे एक फोर्स उत्पन्न होता है, इससे एक टेंशन भी उत्पन्न होती है जिसको हम सरफेस टेंशन का नाम देते हैं, ठीक है ना। सो अगर हम ध्यान से देखेंगे सरफेस टेंशन एग्जैक्टली क्या है, अगर मैं ध्यान से दिखाऊं, यहाँ पे अगर मैं वही अगर अपना कंटेनर ले लेता हूँ, यहाँ पे मैंने अपना कंटेनर ले लिया और इस कंटेनर में अगर मैं कोई लिक्विड डाल देता हूँ, इस तरीके से मैंने क्या कर दिया, लिक्विड को कंसीडर कर लिया, ठीक है। अब आप इस पे कोई ऑब्जेक्ट रखो, जैसे मैंने अभी निडल रखी थी, ऐसे ही आप कोई ऑब्जेक्ट रख सकते हो, है ना। आप एक लाइन मान लो, जैसे इमेजिनरी आपने एक ऑब्जेक्ट डाला एक से, ठीक है। तो इस ऑब्जेक्ट को ये मेम्ब्रेन अपनी तरफ खींचती है, और कैसे खींचती है, इसकी लेंथ के परपेंडिकुलर फोर्स लगाती है। तो ये ऑब्जेक्ट जब इस पे टच करता है ना लिक्विड पे, कोई भी ऑब्जेक्ट, जैसे कि मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे मेरे पास सरफेस है, मैं इसके ऊपर ये देखो, ये, ये छोटी सी निडल टाइप है मेरे पास, वुडन है, ठीक है ना, वुड की बनी है, टूथपिक है, मैंने इसके ऊपर डाला तो ये तैर रही है। तो इसको ना दो फोर्सेस मिल रहे होंगे अपनी लेंथ के परपेंडिकुलर। अगर इसकी लेंथ ऐसे है तो इसके लेंथ के परपेंडिकुलर फोर्सेस मिल रहे होंगे, ठीक है ना। आप ऐसे समझ लो, मान लो ये मेरी निडल है, है ना, ये पानी के ऊपर तैर रही है ऐसे ऐसे, तो लेंथ के परपेंडिकुलर फोर्सेस, मतलब मेम्ब्रेन इसको यहाँ भी खींच रही होगी और इधर भी खींच रही होगी, इधर वाली मेम्ब्रेन यहाँ खींचने की कोशिश कर रही होगी, पीछे वाली यहाँ खींचने की कोशिश कर रही होगी, यानी कि इसको फोर्सेस मिल रहे होंगे। इसके राइट साइड वाली मेम्ब्रेन इधर की तरफ खींच रही होगी, ऐसे फोर्सेस मिल रहे होंगे, ठीक है ना। इसको इस तरीके से फोर्सेस मिल रहे होंगे। मैं थोड़ा अलग रंग से दिखाता हूँ ताकि आपको दिखे। तो यहाँ पे इसकी जो लेंथ है, मैं इसकी मान लेता हूँ इसकी कुछ लेंथ है, लंबाई एल है, ठीक है ना। तो इस पे इस तरीके से कुछ फोर्सेस मिल रहे होंगे, ऐसे फोर्सेस परपेंडिकुलर, लेंथ के परपेंडिकुलर ऐसे भी फोर्सेस मिल रहे होंगे और इधर भी मिल रहे होंगे, ठीक है ना। यहाँ भी दोनों साइड इक्वल फोर्स लग रहे होंगे, इसलिए ना तो ये राइट जा रही है ना लेफ्ट जा रही है, पर इसको मेम्ब्रेन खींच रही होगी, ठीक है ना। इसकी अगर हम लंबाई मान लेते हैं, इसकी लेंथ मैं मान लेता हूँ कुछ एल है, इसकी जो लंबाई है मैंने निडल की कितनी मारी है, एल, एल क्या है इसकी लेंथ है। तो आप देखोगे यहाँ फोर्सेस एक्टेड, ठीक है ना, forces acted on line object, है ना, लाइन ऑब्जेक्ट, जो भी ऑब्जेक्ट मैंने लिया है, निडल लिया या जो भी लिया है, perpendicular to its length, perpendicular to its length, इसके लेंथ के परपेंडिकुलर ये कुछ फोर्सेस यहाँ पे मिल रहे हैं। और अगर हम ध्यान से देखेंगे दोनों फोर्सेस बराबर हैं, इसलिए ना तो ये ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है। सरफेस टेंशन जो डिफाइन किया जाता है, सरफेस टेंशन जो हम डिफाइन करते हैं वो फोर्स नहीं है, याद रखना, वो फोर्स नहीं है, वो फोर्स पर यूनिट लेंथ है। जो हमने यहाँ फोर्स की बात की है, जो फोर्सेस इधर लग रहे हैं इधर लग रहे हैं, ये फोर्स पर यूनिट लेंथ, ठीक है ना। हमें कौन सी लेंथ लेनी है जो सरफेस के कांटेक्ट में, हमें देखो यहाँ पे ये जो लेंथ है ना, ये वाली लेंथ ले रहे हैं जो सरफेस के कांटेक्ट में, तो यहाँ से भी फोर्स खींच रहे हैं, यहाँ से भी फोर्स खींच रहे हैं, तो सरफेस टेंशन ऐसे डिफाइन किया जाता है। ये जो फोर्स एक्सपीरियंस कर रही है ना, force experienced divided by per unit length, force experience divided by length, अब किसी लिक्विड का सरफेस टेंशन तो फिक्स है, जो हमने लिक्विड यहाँ लिया उसका सरफेस टेंशन तो फिक्स है, यानी कि आप जितनी ज्यादा लेंथ लोगे उतना ज्यादा इस पे फोर्स लगेगा। यानी कि आप ऐसे भी लिख सकते हो, force is nothing but surface tension into length. आप ऐसे भी लिख सकते हो सरफेस टेंशन इनटू लेंथ। अलग-अलग सिंबल अलग-अलग बुक्स में इसके लिए यूज किए गए। कई बुक्स में सरफेस टेंशन को, कई बुक्स में सरफेस टेंशन को सिग्मा सिंबल से भी लिखा जाता है, तो आप याद रखना से वो सिंबल इससे भी लिख सकते हैं। कई बुक्स में इसको कैपिटल टी से भी लिख देते हैं, बट ये फोर्स नहीं है, है ना। आप इसकी एसआई यूनिट निकाल सकते हो, देख सकते हो इसकी जो एसआई यूनिट होगी वो फोर्स पर यूनिट लेंथ वाली है, एफ डिवाइडेड बाई एल वाली है। तो अगर हम फोर्स की बात करें तो फोर्स होता है M L T minus two divided by आप एल कर सकते हो, तो यानी कि एम टी माइनस टू, ठीक है ना। और अगर हम देखें न्यूटन पर मीटर, डायमेंशन भी लिख दी मैंने और यूनिट भी लिख दी, है ना। एसआई यूनिट और डायमेंशन मैंने दोनों मेंशन कर दी है। तो पहले मैंने इसकी डायमेंशन लिखी है, फिर एसआई यूनिट। डायमेंशन मेरी M L T minus two divided by L हो गई, तो एम टी माइनस टू हो गई। और अगर हम ध्यान से देखेंगे, इसके अलावा अगर आप इसकी यूनिट देखोगे तो न्यूटन पर मीटर है, ठीक है, न्यूटन पर मीटर। जैसे कि फोर्स कांस्टेंट की होती है वैसी ही है। ओके, क्लियर। सो आप देख सकते हो this is defined as, simply हम इसको कैसे डिफाइन करते हैं, इसको हम डिफाइन करते हैं फोर्स पर यूनिट लेंथ। ऐसे जैसे कोई पानी की बूंद जैसे गिर जाती है टेबल पे, जैसे हम देख सकते हैं ऐसे टेबल पे गिर जाती है, यहाँ कैसे सरफेस टेंशन आप डिफाइन करोगे? आप देख सकते हो यहाँ पे यह पानी की कुछ बूंद गिर गई है, ऐसे स्प्रेड हो जाता है जब पानी सरफेस पे गिर जाता है। दो तीन बूंदे मैं अभी अपने हाथ पे गिराऊंगा तो इस तरीके से स्प्रेड हो जाएगी मेरे हाथ पे भी। तो यहाँ पे टेबल पे ये स्प्रेड हो गई है। तो थोड़ा सा जूम करके मैंने इसको दिखाया है, थोड़ा सा इसको जूम करके ऊपर दिखा रहा हूँ मैं, तो ऐसा सा कुछ माहौल होगा, आप देख सकते हो। यहाँ पे नीचे देखो आपका ये टेबल है, है ना, ये टेबल का हिस्सा है जो आपको ब्राउन ब्राउन कलर करके नजर आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये लाइन है जो टेबल के साथ कॉन्टेक्ट में है, है ना। और कौन सी सरफेस है, देखो ये सरफेस है, this is the surface of water, आप देख सकते हो। तो जो फोर्स होता है वो इस लेंथ के हमेशा परपेंडिकुलर होता है और अलोंग the surface होता है, याद रखना। अभी तक जो हम लोगों ने डायग्राम बनाया था उस डायग्राम में मेरी सरफेस बिल्कुल फ्लैट थी, है ना। उस डायग्राम में जो मैंने फोर्स लगाया था अलोंग the surface ही लगाया था, वहाँ सरफेस बिल्कुल फ्लैट थी। यहाँ सरफेस देखो फ्लैट नहीं है, थोड़ी सी ऐसी उभरी उभरी सी नहीं होती। आप पानी की बूंद अभी हाथ पे डाल के देखो, अभी घर पे, ठीक है ना, हाथ पे छोड़ो, आप जहाँ बैठे उस टेबल पे डालो तो थोड़ा सा उठा उठा होता है पानी, ऐसे थोड़ा उभरा सा होता है ऊपर, होता है ना, ऐसा सा होता है ना, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल चिपका होता है, उभरा सा होता है। तो ये जो सरफेस है इसके बिल्कुल जो लाइन है उसके परपेंडिकुलर और सरफेस से पैरेलल, आप देख सकते हो जो फोर्स है ना ये सरफेस के ऐसे पैरेलल ऊपर की तरफ ऐसे लग रहा है और इस लाइन के परपेंडिकुलर, ठीक है ना। तो ये जो ये वाली सरफेस की हम बात कर रहे हैं जिसको मैं ऐसे शेड कर रहा हूँ, इसके पैरेलल लग रहा है और इस लाइन के परपेंडिकुलर जो कॉन्टैक्ट लाइन है इसके परपेंडिकुलर, यही मैंने लिखा है यहाँ पे। देखो, calculation of a force on the boundary of liquid can be done Using the surface tension. But यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखेंगे जो भी मेरा डायरेक्शन ऑफ फोर्स है वो along the surface of the liquid है और परपेंडिकुलर टू the line और बाउंड्री है, along the surface and perpendicular to the line और बाउंड्री। आप इसको कंसीडर कर सकते हैं, है ना। किसके परपेंडिकुलर है आप देखो, यहाँ पे मैं इसको फिर से दिखा देता हूँ, ये येलो कलर से मैंने दिखाया है इस लाइन के जो ये कॉन्टैक्ट में थी, है ना। यहाँ से आप देख सकते हो ये, ये हमारी वाटर और वुड के कॉन्टैक्ट पॉइंट की लाइन है, है ना। और यहाँ पे ये इसके परपेंडिकुलर है, ये अलोंग the surface है। जो मेरी सरफेस है ये लाइन, ये जो मेरा हाथ के नीचे वाली लाइन है, ये वाली लाइन, इससे लग रहा है फोर्स, इसके परपेंडिकुलर लग रहा है और अलोंग the surface लग रहा है, ठीक है ना, along the surface. Okay, so यहाँ पे एक सिंपल सा सवाल है, इस सवाल को थोड़ा ध्यान से देखेंगे, बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, जस्ट थ्योरेटिकल सवाल है, मैंने भी पढ़ाया भी था आप लोगों को। Spiders and insects move and run about the surface of water without sinking, यानी कि मकड़ियां, कीड़े मकोड़े वाटर की सरफेस पे चलते रहते हैं। इसका रीजन क्या है, क्या रीजन है इसका, अगर हम ध्यान से देखेंगे, elastic membrane is formed on the water due to the property of the surface tension, यही पहला ऑप्शन सही है, बाकी तो ऐसे ही है। Spider and insect are lighter, spiders and insect can swim on water, spider and insects experience up, नहीं, इसका करेक्ट आंसर यही है कि एक मेम्ब्रेन बन जाती है जिसके ऊपर वो आराम से भाग लेते हैं, ठीक है। फिर आप लोगों के माइंड में एक सवाल आ रहा होगा, सर वो निडल वाला भी समझाओ, वो निडल कैसे तैरती है, उस पर भी आएंगे, है ना, निडल कैसे तैरती है उस पर भी आएंगे। वो ये कंसेप्ट यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है ना, ये निडल वाला कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कंटेनर है, ठीक है ना, ये हमने ले लिया एक कंटेनर, वाटर का मान लो कंटेनर है, और इसके ऊपर हम लोगों ने क्या किया, एक निडल को रखा। पहले पानी डाल देते हैं इसके अंदर, लेटस से मैंने यहाँ क्या डाला, वाटर डाला। इस तरीके से मैंने इसके अंदर पानी डाला हुआ है और इसके ऊपर एक निडल को रख दिया है, ठीक है। तो अगर हम ध्यान से देखें, मैंने इसके ऊपर एक निडल को रख दिया है, एक सुई को रख दिया है। तो इस तरीके से मैंने इसके ऊपर एक निडल को ऐसे रख दिया, एक, एक सुई को इस तरीके से रख दिया, ठीक है ना, ये निडल हमने ऐसे रख दी, ठीक है। अब निडल के पीछे से मैं देख रहा हूँ, ठीक है ना, यहां से देख रहा हूँ, तो मुझे इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कैसा दिखेगा, सर्कुलर दिखेगा ना। मान लो मैं यहां से देख रहा हूँ, इधर से देख रहा हूँ, ठीक है ना, ये निडल देख रहा हूँ तो पीछे से देख रहा हूँ, जैसे पानी में ये निडल तैर रही है, मान लो यहाँ पे, ठीक है ना, ये निडल ऐसे तैर रही है, मैंने यहाँ निडल डाली, ठीक है, तो इस तरीके से मैंने निडल डाली, तो मैं इसके पीछे से देख रहा हूँ, जैसे आप देखो यहाँ से, तो आपको ये इसका क्रॉस सेक्शन एरिया सर्कुलर दिखेगा ना, तो डायग्राम में यही दिखाया गया इसका क्रॉस सेक्शन एरिया। आप ऐसे साइड से देख रहे हो तो निडल का क्रॉस सेक्शन एरिया, तो निडल ये पानी को दबा रही होगी, इतना तो आप महसूस कर सकते हो ना, जब पानी की सतह पे ये तैर रही होगी तो थोड़ा सा पानी को नीचे से दबा रही होगी, है ना, थोड़ा सा झुकाव नहीं आ जाएगा पानी में, थोड़ा सा पानी नीचे की तरफ झुक सा नहीं जाएगा, है ना। निडल जैसी पानी में जाएगी, ये पानी को थोड़ा सा ऐसे टिल्ट कर देगी। अगर आप साइड से देखोगे तो आपको ऐसे नजर आएगा, ये आपका वाटर दिखेगा आपको, वाटर है ना, ये उसकी सरफेस है वाटर की, ठीक है? और ये निडल है तो निडल का अपना कुछ वेट होगा, पर वो डूब क्यों नहीं रही, वही हम देखेंगे। वो पानी को थोड़ा सा तो दबा रही होगी, है ना? वो पानी को क्या कर रही होगी? थोड़ा सा तो यहाँ पे दबा ही रही होगी, बिल्कुल दबा रही होगी, है ना? सो अगर हम ध्यान से देखें, ठीक है, वो पानी को थोड़ा सा सर ऐसे दबा रही है तो यहाँ पे हमारा जो सरफेस टेंशन है वो कैसे लगेगा? सरफेस टेंशन आपको पता है इस डायरेक्शन में लगेगा, ठीक है ना? एक इधर से और एक इधर से, ठीक है ना? सरफेस टेंशन की वजह से जो फोर्सेज हैं वो ऐसे लगेंगे एक तरीके से, वो इस डायरेक्शन में लगेंगे। वो ऐसे क्यों लगेंगे? क्योंकि देखो मान लो ये हमारी निडल है, ठीक है? अगर हम ध्यान से देखें ये मेरी निडल है, इससे पहले मैं बोलता था अगर पानी की सरफेस फ्लैट रहती है तो फोर्सेस सरफेस के पैरेलल रहते हैं। अब ये नीचे दब गई है तो ये फोर्सेस ऐसे लगेंगे और निडल की टोटल लेंथ हमें लेनी पड़ेगी। देखो फोर्सेस हर जगह से लग रहे होंगे, ठीक है ना? फोर्सेस यहाँ से भी ऊपर लग रहे होंगे ऐसे, यहाँ से भी ऐसे, हर जगह से लग रहे होंगे, यहाँ से भी ऊपर, यहाँ से भी ऊपर, यहाँ से भी ऊपर, यहाँ से भी। वो इन ये फोर्सेस क्या कर रहे होंगे, इसको डूबने से बचा रहे होंगे, है ना? तो ऐसे अलोंग the length, अगर मैं साइड से दिखाऊं, अगर मैं साइड से दिखाऊं निडल को तो फोर्सेस ऐसे भी लग रहे होंगे, ऐसे भी लग रहे होंगे, और पीछे वाली साइड से भी ऐसे भी, ऐसे भी, ऐसे भी। तो ये फोर्सेस इसको ऊपर की तरफ खींच रहे होंगे, इसको नीचे जाने से रोक रहे होंगे। तो ये जो फोर्स होगा वो सरफेस टेंशन इनटू लेंथ होगा। यहाँ भी, यहाँ एल क्या है, लेंथ ऑफ the needle है। यहाँ पे एल क्या है, लेंथ ऑफ the needle है। यहाँ पे जो हमने एल लिया है वो लेंथ ऑफ निडल है, लेंथ ऑफ निडल को हमने कंसीडर किया है। तो यहाँ से फोर्सेस इधर से भी मिलेंगे, यहाँ से भी मिलेंगे। इस फोर्स को अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर यहाँ सरफेस से ये एंगल थीटा हॉरिजॉन्टल से बना है, हॉरिजॉन्टल से एंगल है, ठीक है ना? तो यहाँ से हॉरिजॉन्टल से एंगल है, यहाँ से थीटा, ये एंगल हमारा हॉरिजॉन्टल से, अलोंग हॉरिजॉन्टल ये एंगल हमें थीटा दे रखा है। तो इसका एक कंपोनेंट होगा ऊपर, एक होगा राइट साइड। तो इसके कंपोनेंट्स आप इजीली ले सकते हो, टी एल साइन थीटा, ठीक है, ये वाला कंपोनेंट क्या हो जाएगा, टी एल साइन थीटा, और अलोंग वाला जो होगा, एक्चुअली जो अलोंग वाला होगा वो होगा टी एल कॉस थीटा। ऐसे ही यहाँ से भी, यहाँ से भी ये वाला कंपोनेंट क्या होगा, एंगल के साइड वाला component T L cos theta, और ऊपर की तरफ आपको क्या मिलेगा, टी एल साइन थीटा। भाई क्लियर सी बात है, T L cos theta right side, T L cos theta left side, ये दोनों आपस में कैंसिल कर लेंगे। एक कंपोनेंट निडल पे इधर, एक कंपोनेंट इधर, ये तो कैंसिल हो जाएँगे। ऊपर वाले कंपोनेंट जुड़ जाएँगे, T L sine theta, T L sine theta, तो टू टी एल साइन थीटा जो ऊपर की तरफ लग रहा है, तो आप लिख सकते हो to T L sine theta ये बराबर होगा किसके, वेट के, है ना, जो भी निडल का वेट है, क्योंकि नीचे लग रहा है ना वेट निडल का, नीचे की तरफ लग रहा है आपका डब्ल्यू। आपको मास दे दे तो आप इसको एम जी भी लिख सकते हो, आप चाहो तो इसको एम जी भी लिख सकते हो, आप इस तरीके से बैलेंस भी कर सकते हो, ठीक है ना। This is the weight of the needle, आप ऐसे भी बैलेंस कर सकते हो। सो क्लियरली कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है, आप ध्यान से समझ सकते हो कि निडल जब पानी पे जाती है सतह पे तो उसको ऐसे दबाती है, उसको नीचे की तरफ थोड़ा सा दबाती है, तो एक फोर्स यहाँ से लगता है, एक फोर्स यहाँ से लगता है, ये दोनों फोर्सेस लगते हैं। इनके ऊपर वाले कॉम्पोनेंट तो T L sine theta, two T L sine theta, एक यहाँ से एक यहाँ से, वो एम जी को बैलेंस कर रहा है। और हमें फोर्स कैसे निकालना है, सरफेस टेंशन इंटू ये वाली लेंथ, निडल की ये वाली लेंथ जो सरफेस के कॉन्टेक्ट में।
ठीक है। अच्छा, अगर मैं इस पेन को ऐसे रखता, मान लो ये निडल को मैं ऐसे रखता, तो मैं सरफेस एरिया इसका सरकमफ्रेंस लेता, मतलब, मतलब सॉरी जो लेंथ है, अभी हम लेंथ क्या ले रहे थे, एल ले रहे थे, अगर मैं इसको ऐसे रखता, ठीक है ना, आप सोचो अगर हम किसी भी सरफेस पे मान लो इस तरीके से बैलेंस कर रहे हैं, जैसे मान लो ये मेरी सरफेस है और ऑब्जेक्ट ऐसे रख रहे हैं, इस तरीके से अगर मैं रखता, है ना, मैं मान लो ऐसे बैलेंस करने की कोशिश करता, तो उस केस में इसकी जो सर्कमफ्रेंस है वो लेंथ की तरह काम करती, क्योंकि जो कांटेक्ट में होती लेंथ वो सर्कमफ्रेंस होती। तो यहाँ पे फिर मैं क्या करता, टू पाई आर को मल्टीप्लाई करता टी से, तो ये मुझे फोर्स के इक्वल मिलता। तो this is equals to force अगर मैं इसको ऐसे रखता, ठीक है। ऐसे वाले क्वेश्चंस भी आएँगे। अभी मैंने निडल रखी है, मैं वाटर की सतह पे कोई डिस्क भी रख सकता हूँ, है ना, मैं वाटर पे ऐसे कोई डिस्क भी रख सकता हूँ। मान लो मैंने कोई डिस्क रख दी, इस तरीके से कोई डिस्क रख दी, तो उस केस में फिर जो लेंथ होगी वो क्या होगी हमारी, टू पाई आर, है ना। इस केस में जो लेंथ होगी वो टू पाई आर होगी, यानी कि अगर आप फोर्स निकालना चाहते हो तो टू पाई आर को सरफेस टेंशन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो ध्यान रखना आप कैसी सरफेस ले रहे हो। यहाँ पे मैं डिस्क ले रहा हूँ, ठीक है ना, यहाँ पे मैं ले रहा हूँ डिस्क। मान लो आपने कहा नहीं सर हम स्क्वायर शीट रखना चाहते हैं, है ना, ऐसी कोई शीट रखना चाहते हैं। अगर आप यहाँ पे कोई शीट रख रहे हो, ठीक है ना, मान लो स्क्वायर शीट रख रहे हो जिसकी एज लेंथ हमारी ए है, तो इस केस में जो इसकी लेंथ होती वो हम क्या लेते हैं, फोर ए, है ना, ए ए ए ए, मतलब हम सर्कमफ्रेंस, सर्कमफ्रेंस नहीं, बेसिकली इसको हम पेरीमीटर कहते हैं, हम पेरीमीटर को लेते हैं। तो four A into surface ten, ये मेरी लेंथ होती ए फोर ए, तो यहाँ पे जो फोर्स होता वो हम एल इंटू सरफेस टेंशन कहते हैं, यानी कि four A into surface tension कहते हैं। सो थोड़ा सा आप ध्यान रखना कि किस केस में हम लेंथ क्या लेंगे। जब हम निडल सरफेस के पैरेलल रखते हैं तो हम एल को लेते हैं, है ना, यहाँ पे हम किसको लेते हैं, यहाँ पे हम किसको लेंगे, अगर हम ध्यान से देखेंगे इसको कंसीडर करेंगे। ओके, सरफेस एनर्जी, ये कॉन्सेप्ट क्या है, सरफेस एनर्जी का कॉन्सेप्ट क्या है। ओके, तो सबसे पहले अगर हम ध्यान से देखेंगे यहाँ पे आप लोगों को ना एक फ्रेम दिया गया, this is a square frame या फिर रेक्टेंगुलर फ्रेम। वैसे देखने में शेप इसकी रेक्टेंगुलर है तो मैं इसको रेक्टेंगुलर फ्रेम ही बोलता हूँ। तो ये मेरा क्या है, एक रेक्टेंगुलर फ्रेम है, सिंपल सा एक फ्रेम है, रेक्टेंगुलर फ्रेम कहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ये इसकी बाउंड्री है रेक्टेंगुलर फ्रेम की, ये बाउंड्री है, है ना, ये बाउंड्री है। और यहाँ पे एक पिस्टन सा लगा हुआ है, यानी कि ये एक मूवेबल है, है ना, ये एक मूवेबल इसका एक हैंडल है जो लेफ्ट राइट आप चाहो तो मूव कर सकते हो। और यहाँ पे आपकी एक फिल्म बन रही है, ठीक है ना, मूवी वाली फिल्म नहीं है ये, कौन सी फिल्म है जो सॉफ्ट सॉल्यूशन में बनती है, देखा आपने फिल्म मेम्ब्रेन टाइप? नहीं देखा, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है ना, अगर नहीं देखा तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये क्या है, ये आप लोगों ने बहुत फुलाए होंगे, बबल्स जिससे बनते हैं, तो आपने देखा होगा इसके अंदर सॉफ्ट सॉल्यूशन ही होता है, है ना। और इसको मैं जब ऐसे बाहर निकालता हूँ, देखो यहाँ से इसको ऐसे बाहर निकालता हूँ, तो आपने देखा होगा यहाँ पे बहुत सारी मेम्ब्रेन्स बन जाती हैं।
है ना? आप इसमें क्लियरली देख सकते हो, इसमें बहुत, इसमें चार होल्स हैं, ऐसे चार पाँच होल्स हैं, फाइव हैं। तो यहाँ पे ऐसे एक सरफेस बन जाती है जिसको फूक मारते हैं तो इसमें से बबल्स बाहर निकलते हैं, है ना? देखा होगा आपने। तो यहाँ पे एक सरफेस बन जाती है, यानी कि सॉफ्ट सॉल्यूशन में जब आप कोई फ्रेम डुबो के बाहर निकालोगे तो यहाँ पे एक सरफेस बन जाएगी। अब आप थोड़ा सा इस पर ध्यान देना, अगर मैं सरफेस को थोड़ा ध्यान से दिखाऊं, वन सेकेंड, ठीक है ना। सो अगर हम ध्यान से देखेंगे इस पे, अगर मैं किसी भी एक यहाँ गोले को देखूँ तो इस पे दो सरफेसेस होती हैं, एक ऊपर से एक नीचे से, यानी कि आप भी देख सकते हो, एक यहाँ से आपके फ्रंट पार्ट से और एक बैक पार्ट से। तो दो सरफेस एरिया होता है, एक इधर से सरफेस एरिया, एक इधर से सरफेस एरिया, ठीक है ना। ये बात समझ रहे हो, ठीक है ना। यानी कि अगर आप सॉफ्ट सॉल्यूशन में कोई फ्रेम डालोगे, बाहर निकालोगे, जैसे आप इस फ्रेम की भी चर्चा कर रहे हो, इस फ्रेम को आपने सॉफ्ट सॉल्यूशन में डाला तो यहाँ पे एक फिल्म सी बन जाती है, यहाँ सॉफ्ट सॉल्यूशन से चिपक सा जाता है, एक मेम्ब्रेन सी बन जाती है। पर दो तरीके से सरफेस होती है, एक फ्रंट से और बैक साइड से। मैं इसके पीछे जाके देखूँगा, है ना, मतलब जैसे भी ये फ्रेम ऐसे है, मैं यहाँ से देख रहा हूँ तो मुझे यहाँ सरफेस दिख रही है, पीछे से जाके देखूँगा तो भी दिखेगी। तो यहाँ दो तरीके की सरफेस है। हालाँकि अगर आप वाटर की बात करते हो, ग्लास इन वाटर की, तो यहाँ पे एक ही सरफेस है, ऊपर से दिख रही है, नीचे से नहीं दिखेगी। हम पानी के अंदर से जाके नहीं दिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे सरफेस, यहाँ एयर है और नीचे वाटर है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे फ्रंट से भी एयर है, पीछे से भी एयर है, बीच में वाटर है, है ना। सो आप देख सकते हो यहाँ पे this is the film, ठीक है ना। ये हमारी मॉलिक्यूलर सरफेस है। अगर हम ध्यान से देखोगे ये फिल्म है जिसको आप मेम्ब्रेन भी कह सकते हो, लाइक अ मेम्ब्रेन ऑल्सो, आप इसको मेम्ब्रेन भी कंसीडर कर सकते हो। ओके, सो इसका काम क्या होगा, ये क्या चाहती है? अगर आपने यहाँ पे इसको बहुत लूज छोड़ दिया ना, मान लो ये आपने इसको बहुत लूज छोड़ दिया, तो ये मेम्ब्रेन इसको अपनी तरफ खींच लेगी। ये मेम्ब्रेन क्या करेगी, इसको अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगी। अगर आपने इसको ऐसे छोड़ दिया तो ये मेम्ब्रेन इस पर फोर्स लगाएगी और इसको अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगी। बात समझ में आ रही है? ये क्या करेगी, इसको अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगी, एक फोर्स लगाएगी, है ना। तो अगर आप चाहते हो नहीं इसको राइट साइड ले जाना, तो आपको भी इतना ही फोर्स लगाना पड़ेगा। तो आप अगर राइट साइड ले जाना चाहते हो तो इसको राइट साइड आपको एक मिनिमम फोर्स लगाना पड़ेगा, जिसको एक्सटर्नल फोर्स कह रहे हैं। ये कितना फोर्स लगाएगी पहले तो आप ध्यान से देखो, क्योंकि यहाँ से मेम्ब्रेन इसको अपनी तरफ खींच रही है, है ना। तो कितना फोर्स लगाएगी, अगर आप फ्रंट एंड से बात करो तो सामने से जो फोर्स लगाएगी वो लगाएगी सरफेस टेंशन इनटू जो भी इसकी लंबाई है, इसकी लेंथ मैं एल मान लेता हूँ, इसकी अगर निडल, इसकी जो लंबाई है इस रॉड की जो भी हमने लगाई है, इसकी लंबाई एल है, तो टी इंटू एल। बट ये तो फ्रंट साइड से पीछे से भी तो खींचेगी ना, जैसे आप इस पेन को समझो, यहाँ से मेम्ब्रेन इसको इधर की तरफ खींच रही है और पीछे से भी मेम्ब्रेन इधर खींच रही है, तो एक फोर्स यहाँ की तरफ फ्रंट सरफेस से लग रहा है, सामने से देख रहा हूँ तो एक फोर्स लग रहा है टी इंटू एल, और पीछे से देख रहा हूँ तो भी एक यहाँ लग रहा है टी इंटू एल, यानी कि जो टोटल फोर्स है, है ना, वो इंटू टू हो जाएगा, तो टोटल फोर्स हो जाएगा टू टी एल।
तो यानी कि मेम्ब्रेन इसको सरफेस टेंशन मल्टीप्लाई बाय ये लेंथ इतना फोर्स दे रही है और पीछे की तरफ दे रही है। तो आपको फ्रंट साइड इतना फोर्स लगा के रखना पड़ेगा ताकि ये पीछे ना जाए। और आप चाहते हो थोड़ा सा आगे जाए तो हल्का सा ज्यादा फोर्स दो तो आप इसका एरिया भी बढ़ा सकते हो। अगर आपने थोड़ा सा ज्यादा फोर्स दिया, मतलब ऑलमोस्ट उतना ही दिया, तो आप इसका एरिया बढ़ा सकते हो। आपने इसकी लेंथ कितनी कंसीडर की थी, यहाँ से यहाँ तक हमने लेंथ कंसीडर की थी एल। मैं मान लेता हूँ इसको थोड़ा सा आगे ले गया, कितना आगे लेके चला गया, मैं इसको यहाँ से आगे ले गया, कितना डिस्टेंस आगे ले गया, एक्स। तो आपका क्या ये एरिया बढ़ गया, सरफेस एरिया बढ़ गया, देख सकते हो आप ध्यान से, है ना। पहले ये यहाँ थी, यहाँ से मैं यहाँ ले आया, है ना, मैं इसको यहाँ से उठा के यहाँ ले आया, तो आप देख सकते हो इसका सरफेस एरिया बढ़ गया। बट एक जगह से नहीं बढ़ा, दोनों जगह से, फ्रंट से भी सरफेस एरिया बढ़ गया, पीछे से जाके देखोगे तो भी बढ़ गया, है ना। आप जब सरफेस एरिया बढ़ा रहे हो तो दोनों जगह का बढ़ेगा ना। तो मैं आपसे पूछ सकता हूँ यहाँ से इंक्रीज्ड एरिया कितना है, यहाँ पे क्या है, इंक्रीज्ड एरिया कितना है। तो इंक्रीज एरिया होगा, आप बोलोगे सर ये वाला एरिया है, ये एरिया कितना हो जाएगा, एक रेक्टेंगल का एरिया, लेंथ इंटू एक्स। तो आपका इंक्रीज एरिया क्या हो जाएगा, एल इंटू एक्स, ये भी टू टाइम्स होगा। इसको आप डेल्टा ए कह सकते हो, चेंज इन एरिया, ये भी तो बड़ा है ना हमारा, two tile two times L X. तो हमारा जो इंक्रीज एरिया है वो भी डबल है, फ्रंट सरफेस से भी बड़ा, पीछे से भी बड़ा। अब सरफेस एनर्जी क्या है, सरफेस एनर्जी क्या कहता है, हमने देखा था सरफेस पे एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, होती है ना। तो अगर आप किसी का सरफेस एरिया बढ़ाना चाहते हो तो आपको उसको एनर्जी देनी पड़ेगी। समझना ध्यान से, कोई भी लिक्विड सॉल्यूशन है, कोई भी चीज है, आप उसका सरफेस एरिया बढ़ाना चाहते हो, सरफेस एरिया बढ़ाने का मतलब है आप उसको एनर्जी दोगे। बिना एनर्जी दिए किसी का सरफेस एरिया बढ़ता नहीं है। किसी भी लिक्विड का, किसी भी सॉल्यूशन के पास अगर ज़्यादा सरफेस एरिया है ना तो उसकी एनर्जी ज़्यादा है। तो अगर आप किसी का सरफेस एरिया बढ़ा रहे हो तो आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल तो मैं आपको ये सोप सॉल्यूशन से फिर से दिखा सकता हूँ। देखो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, सोप सॉल्यूशन को इसमें डिप कर रहा हूँ, है ना, सोप सॉल्यूशन के अंदर, सॉरी, इसको मैं डिप कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ बहुत सारे एरियाज बन गए। मैं इन एरिया को बढ़ा सकता हूँ अगर मैं इसको एनर्जी दूँ फूक मार के, तो आप देख सकते हो कितने सारे बबल्स बन गए। अब अगर मैं इसको फूक मार रहा हूँ तो मैं इसको एनर्जी दे रहा हूँ। देखो फिर से देखो, अगर मैं इसमें फूक मार रहा हूँ तो डेफिनेटली मैं इसको एनर्जी दे रहा हूँ। फूक मारने से एनर्जी मिलती है, मिलती है ना। और कितने सारे बबल्स बन गए आपके, कितना सारा एरिया क्रिएट हो गया। पहले एरिया कम था, पहले छोटे छोटे एरियाज थे, फूक मारने से एरिया बढ़ गया। तो इसका मतलब है अगर आप सरफेस एरिया बढ़ाना चाहते हो तो आपको एनर्जी देनी पड़ेगी, और एनर्जी देने से आप सरफेस एरिया बढ़ा रहे हो। तो यहाँ से सरफेस एनर्जी एक कॉन्सेप्ट है, या नाम है इसका सरफेस एनर्जी, पर ये एक्चुअली एनर्जी नहीं है। जैसे अभी आपने पीछे सरफेस टेंशन पढ़ा था, वो टेंशन नहीं था, वो फोर्स नहीं था, वो फोर्स पर यूनिट लेंथ था। वैसे ही सरफेस एनर्जी, नाम से आपको लग रहा है कि सरफेस एनर्जी के नाम से आपको लग रहा होगा ये एनर्जी है, पर ये एनर्जी नहीं है, ये एनर्जी पर यूनिट एरिया है। और कौन सा एरिया? इंक्रीज्ड एरिया। तो आप देख सकते हो सरफेस एनर्जी को डिफाइन ही ऐसे किया गया है। क्या डिफाइन किया गया है? Surface energy is the energy required. जैसे मैंने फूक मार के एनर्जी दी थी ना, surface energy is the energy required to increase in surface area per unit increase area. यानी कि अगर मैं डिफाइन करूं सरफेस एनर्जी को, तो सरफेस एनर्जी को हम डिफाइन कर सकते हैं सिंपली, ये है एनर्जी रिक्वायर्ड, है ना, एनर्जी रिक्वायर्ड, ठीक है ना, एनर्जी रिक्वायर्ड या फिर वर्क डन भी कह सकते हो, एनर्जी रिक्वायर्ड, वर्क डन आप इसको लिख सकते हो per unit increase in surface area, per unit increase in surface area, ठीक है ना। अब आप एक चीज समझना, जैसे आप केमिस्ट्री में एंडोथर्मिक एक्सोथर्मिक रिएक्शन पढ़ते हो, एक्सोथर्मिक रिएक्शन में हीट रिलीज होती है, एंडो में आप देते हो, वैसे ही यहाँ भी है। अगर मुझे एरिया बढ़ाना है तो मुझे एनर्जी देनी पड़ेगी। अगर किसी सिस्टम का एरिया बढ़ रहा है, सरफेस एरिया, तो एनर्जी वो एब्जॉर्ब करेगा, वो सिस्टम एनर्जी को अपने अंदर समा लेगा तो एरिया बढ़ा लेगा। और अगर किसी सिस्टम का एरिया घट रहा है तो एनर्जी रिलीज करेगा, लाइक एक्सोथर्मिक। तो कोई सिस्टम एंडोथर्मिक सिस्टम है, अगर उसको अंदर आप एनर्जी आप दे रहे हो और एरिया बढ़ रहा है, और कोई सिस्टम अगर आपको एनर्जी दे रहा है, आपको एनर्जी दे रहा है, सराउंडिंग में एनर्जी रिलीज कर रहा है, हीट रिलीज कर रहा है, तो एक्सोथर्मिक टाइप है, यानी कि वो अपना एरिया डिक्रीज कर रहा है। एरिया अगर सिस्टम का कम होता है तो एनर्जी रिलीज करता है, एरिया बढ़ता है तो एनर्जी एब्जॉर्ब करता है, कोई भी सिस्टम हो, है ना। सिस्टम एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, एरिया बढ़ेगा, है ना। मैं यहाँ लिख देता हूँ, अगर एनर्जी क्या हो रहा है, एनर्जी एब्जॉर्ब, कोई भी सिस्टम एनर्जी को क्या कर रहा है, energy absorb by system, system ने एनर्जी को अगर एब्जॉर्ब किया है तो सरफेस एरिया बढ़ना ही चाहिए, तो सरफेस एरिया क्या करेगा उसका, उस केस में इंक्रीज करेगा, ठीक है ना। अगर एनर्जी रिलीज कर रहा है कोई system, energy release by a system, कोई सिस्टम एनर्जी को रिलीज कर रहा है तो उसका सरफेस एरिया घट रहा होगा, उल्टा प्रोसेस, ठीक है ना। तो उस केस में क्या हो रहा होगा, सरफेस एरिया डिक्रीजेस, उस केस में उसका सरफेस एरिया क्या हो रहा होगा, घट रहा होगा। समझ सकते हो ना आप इस चीज को अच्छे से, क्लियरली ये समझ में आता है ना। ओके, सो सरफेस एनर्जी ऐसे डिफाइन करते हैं। एंड न्यूमेरिकली मैं इसको प्रूफ भी कर सकता हूँ, विदाउट प्रूफ भी बता सकता हूँ। Numerically surface energy surface tension के बराबर ही आती है, इन दोनों की एसआई यूनिट भी सेम है, ये सरफेस टेंशन के बराबर ही है, याद रखना आप। सरफेस एनर्जी और surface tension they are same, आपके लिए वो दोनों बराबर ही है। मैं प्रूफ भी कर सकता हूँ, जैसे ज्यादा लंबा प्रूफ नहीं है, आप प्रूफ भूल भी जाओ तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप करके दिखा सकता हूँ भाई। क्योंकि अगर मैं यहाँ से फोर्स लगा रहा हूँ आगे की तरफ और डिस्प्लेसमेंट हो रहा है एक्स, तो मैं कितना वर्क कर रहा हूँ, सोचो मैं कितना वर्क कर रहा हूँ। अगर आप वर्क डन की बात कर रहे हो तो वर्क डन कितना हो गया, वर्क डन होता है फोर्स, फोर्स कितना है अगर मैं ध्यान से देखूँगा तो फोर्स है मेरा टू टी एल, है ना, इनटू डिस्प्लेसमेंट कितना है एक्स, ये मेरा वर्क डन है। और मैं डेल्टा ए की बात करूं कितना एरिया इंक्रीज हुआ है, तो आपने देखा था एल एक्स फ्रंट वाला, एल एक्स बैक वाला, तो टोटल एरिया कितना इंक्रीज हुआ था, टू एल एक्स। तो अगर आप सरफेस एनर्जी यहां से कैलकुलेट करो आप यहाँ से सरफेस एनर्जी कैलकुलेट करो तो देखो सरफेस टेंशन के इक्वल ही आ जाएगी। Two T L X divided by two L X, two L X two L X cut जाएगा तो वो टी के बराबर आ जाएगा। छोटा सा प्रूफ है, यानी कि सरफेस टेंशन और सरफेस एनर्जी एक्चुअली बराबर ही होते हैं, तो आपके लिए दोनों बराबर ही है। आप इसकी एसआई यूनिट की बात करोगे तो भी सेम है। एसआई यूनिट भी अगर आप इसकी देख लोगे तो आप इसको जूल पर मीटर स्क्वायर कह सकते हो। This is same as newton per metre, same ही है, डायमेंशन भी सेम है। तो आपके लिए दोनों क्वांटिटी बराबर है। सरफेस एनर्जी इज बराबर surface tension, surface energy surface tension आप लोगों के लिए क्या है, सेम ही क्वांटिटी है। किसी क्वेश्चन में सरफेस एनर्जी दिया आप उसको सरफेस टेंशन की तरह यूज करो, सरफेस टेंशन दिया आप सरफेस एनर्जी की तरह इस्तेमाल करो, ठीक है, ऐसे आप कर सकते हो। सवालों पे आएँगे, सवाल किस तरीके से आ सकते हैं सर, जैसे कि मैं यहाँ आपको दिखाता हूँ एक सवाल, एक सिंपल सा सवाल यहाँ पे दे रखा है। जैसे कि इसने क्या किया है, यहाँ पे देखो एक फ्रेम है, आपको दिखाता हूँ, ये येलो कलर से एक फ्रेम है, अजीब से शेप का है, कोई बात नहीं, जैसी मर्जी शेप हो, इस तरीके का फ्रेम है। और नीचे आपको यहाँ पे जैसे कि वहां पे आपको एक रॉड सी दी थी, वैसे यहाँ पे लगाया हुआ है, है ना, एक स्लाइडर लगाया हुआ है, एक स्लाइड है जो यहाँ पे ऊपर नीचे जा सकती है। अगर आप कोई वेट ना टांगो ना तो ये स्लाइड ऊपर चली जाएगी, तो आप वेट से स्लाइड को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हो। तो उसने बोला है a thin liquid film formed between a U shaped wire, ठीक है ना, एक यू शेप्ड वायर है येलो कलर की जो मैंने दिखाई है, and a light slider supports. Light slider मतलब स्लाइडर का कोई अपना वजन नहीं है, और ये कितना वेट सपोर्ट कर रहा है, इतना न्यूटन, है ना। तो यानी कि नीचे से कितना वेट लग रहा है बोलो, इतना न्यूटन फोर्स लग रहा है। तो ये इसको बैलेंस कर रहा है, यानी कि ऊपर से जो फोर्स लग रहे हैं वो इस वेट को बैलेंस कर रहे हैं। जो ऊपर से आपकी फिल्म इस पे फोर्स लगा रही होगी ना, वो डब्ल्यू के इक्वल हो जाएगी, तो force will be equals to W, है ना। तो कितना फोर्स लग रहा होगा अगर आप ध्यान से देखोगे, कितना फोर्स लग रहा होगा, एक फ्रंट साइड से, है ना, एक फ्रंट से और एक बैक साइड से, दोनों इसको ऊपर की तरफ खींच रही होंगी। तो यानी कि दोबारा से हम लिख सकते हैं टू टी एल, ये किसके इक्वल हो जाएगा, हमारे वेट के इक्वल हो जाएगा। सिंपल सी बात है। यहाँ लेंथ हम लोगों को क्वेश्चन में दे रखा है, स्लाइडर की लंबाई हम लोगों को दे रखी है यहाँ पे 30 सेंटीमीटर, जिसको मैं 0.3 मीटर लिख दूं तो अच्छा रहेगा, कैलकुलेशन के लिए हमारे लिए बेहतर रहेगा, पहले ही इसको कर लिया। और वेट हम लोगों को दे रखा है ऑलरेडी, हम लोगों को निकालना है सरफेस टेंशन, तो आप देख सकते हो two into T into zero point three, और जो अपना वजन है ये दे रखा है one point five into ten raise to the power minus two. तो यहां से जो टी आ जाएगा वो आ जाएगा one point five into ten की power minus two divided by two into zero point three. देखो कितना इजीली हो जाएगा ये कैलकुलेशन, आसानी से हो रहा है। ये डेसिमल ने इस डेसिमल को हटा दिया, तो बचा नीचे तीन और ऊपर पंद्रह, तो ये आ गया फाइव टाइम्स, और फाइव को टू से डिवाइड करोगे तो टू पॉइंट फाइव, तो ये आ जाएगा टू पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू। क्या कर सकते हो बेटा, पावर नेगेटिव में है ना, तो ये डेसिमल दो छलांग मारेगा, एक और दो, यानी कि zero point zero two five इतना आ जाएगा, zero point zero two five. Surface tension है, यूनिट न्यूटन पर मीटर होगी, तो यानी कि ये वाला आंसर आ जाएगा।
आसान सवालों में से एक सवाल है ना, तो ये स्लाइडर वाले क्वेश्चन जहाँ फिल्म दे रखी होती है केयरफुल होके करना, जहाँ ये फिल्म दे रखी होती है तो यहाँ दो सरफेसेस होती हैं, तो इसलिए यहाँ टू का फैक्टर हमेशा आपको नजर आएगा। ये टू का फैक्टर क्यों है, फ्रंट और बैक सरफेस दोनों है, इसलिए ये टू का फैक्टर है, अदरवाइज सिर्फ टी इंटू एल लिखता मैं, ठीक है भैया। अगर ऐसी कोई फिल्म है तो आगे से भी दिख रही होगी सरफेस, पीछे से भी दिख रही होगी, है ना। आप आगे खड़े हो, आपका दोस्त पीछे खड़ा है, वो कहेगा पीछे से फोर्स लग रहा है, आप कहोगे आगे से, मैं कहूँगा भैया दोनों से लग रहा है, तो टोटल फोर्स ट्वाइस हो जाएगा, इसलिए टू टी एल है। The dimension of surface tension are, भाई इससे आसान सवाल अब कुछ बनता है क्या आप लोगों के लिए? सरफेस एनर्जी बोल दे, है ना, सरफेस टेंशन बोल दे, या फिर सरफेस एनर्जी बोल दे, डायमेंशन आप बता सकते हो, न्यूटन पर मीटर है, है ना, तो आपको पता है अभी हमने डिराइव भी की थी, M L T minus two को हम एल से जस्ट डिवाइड कर देंगे, आ जाएगा ना, एल से एल कट जाएगा ना, यानी कि ये डायमेंशन हमारी बिल्कुल करेक्ट है, एकदम ट्रू, एकदम hundred percent accurate. A rectangular film of liquid is extended from इतना to इतना, the work done is इतना, the value of surface tension. देखो अब यहाँ पे फिल्म है ना, यहाँ रेक्टेंगुलर फिल्म है ना, आप देख सकते हो फिल्म में, याद रखना यहाँ पे हमें दे रखा है, जैसे मान लो कोई रेक्टेंगुलर फिल्म है इस तरीके से, ठीक है ना, ये हमारी कोई फिल्म बन रही है यहाँ पे, तो ये हम लोगों को दे रखा है, मान लो ये हमें दे रखा है कुछ, आ, मान लेते हैं फोर सेंटीमीटर, और मैं मान लेता हूँ ये हमें दे रखा है टू सेंटीमीटर। बाद में मान लो इसको हमने बढ़ा दिया यहाँ पे, है ना, और ये कितना कर दिया, टू की जगह कितना कर दिया, फाइव सेंटीमीटर कर दिया, है ना। तो आप देखो कितना इंक्रीज एरिया है, ये इंक्रीज एरिया है, यानी कि आप फाइनल एरिया देखो, फाइनल एरिया हो जाएगा फाइव इंटू फोर यानी कि ट्वेंटी। इनिशियल एरिया की अगर हम बात करें तो होगा फोर इंटू टू, है ना, फोर इंटू टू यानी कि एट। अभी इसकी यूनिट आप देख सकते हो सेंटीमीटर स्क्वायर में है, बाद में इसको चेंज करेंगे, ये हो गई है ना ट्वेंटी। अगर हम चेंज इन एरिया की बात करें, A final minus A initial, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर। पर ये तो सिर्फ फ्रंट एरिया चेंज हुआ ना, बैक वाले का क्या, टोटल एरिया चेंज निकालना है। अगर आप डेल्टा ए टोटल, टोटल की बात करोगे, टोटल एरिया में कितना चेंज होगा, तो टू इंटू हम यहाँ से A final minus A initial करेंगे, यानी कि वो 24 सेंटीमीटर स्क्वायर होना चाहिए, यानी कि 24 इंटू टेन की power minus four metre square. Please अब ये मत पूछना कमेंट में ये कैसे आया, मैं बहुत बार पढ़ा चुका हूँ, पर आप लोग फिर पूछते हो सर ये कैसे किया। अब अगर आप बहुत सीरियस कैंडिडेट हो, सचमुच कह रहा हूँ मैं, दिल से कह रहा हूँ, तो फिर ये चीज़ अब आपको आनी चाहिए, है ना। अब बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है, अगर आप ये सवाल अब पूछ रहे हो तो ये कड़वा सच है, ये मुश्किल हो जाएगा आपके लिए बहुत ज़्यादा। मीटर को सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना तो आपको आना ही चाहिए। मैं फिर भी बता के चलूंगा, पर कोशिश करो ये चीज़ आपको आए। आप वन मीटर को टेन की पावर टू सेंटीमीटर कहते हो, वन सेंटीमीटर को टेन की पावर माइनस टू मीटर कहते हो, तो अगर स्क्वायर हो जाता है तो टेन की power minus four metre square हो जाता है। वही किया है हमने कन्वर्जन में, इसको याद रखो, ठीक है।
अगर अभी भी यहाँ अटक रहे हो तो घंटी बज रही है खतरे की, इसको लिख लो, ठीक है ना। सोचो अगली बार सर कोई क्वेश्चन कराए, कन्वर्जन कराए, मुझे पहले आना चाहिए, ठीक है। अगर यहाँ सेंटीमीटर क्यूब होता, वॉल्यूम की बात कर रहे होते तो पावर माइनस सिक्स हो जाता, ठीक है। सो आप थोड़ा ध्यान रखें इस पे। ये चेंज इन एरिया आ गया। अब हमारे पास वर्क डन भी है, सरफेस टेंशन पूछ रहा है, सरफेस टेंशन यानी कि सरफेस एनर्जी, एक ही बात है ना, सरफेस टेंशन पूछे या सरफेस एनर्जी, एक ही बात है। तो मैं सरफेस एनर्जी निकाल लेता हूँ, सरफेस टेंशन खुद आ जाएगा। और फॉर्मूला क्या था, work done divided by delta A, और वर्क डन क्वेश्चन में दे दिया थ्री इंटू टेन की पावर माइनस फोर और डिवाइडेड बाय, अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ आ गया ट्वेंटी फोर इंटू टेन की पावर माइनस फोर, ठीक है। माइनस फोर माइनस फोर कट गया तो ये आ गया three divided by twenty four यानी कि वन डिवाइडेड बाई एट, ठीक है ना। ये वन बाई एट कितना होता है भाई, कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है? आप इसको क्या लिख सकते हो, आप इसको लिख सकते हो, ये वन बाई एट है ना, आप इसको लिख दो टेन इंटू टेन की power minus one divided by eight, यानी कि आ गया फाइव बाई फोर, यानी कि one point two five into ten की पावर माइनस वन, यानी कि ज़ीरो पॉइंट वन टू फाइव, ठीक है। क्लियर है ना। मैं वन को टेन इंटू टेन की पावर माइनस वन लिख दिया है ताकि इजी हो जाए, फिर टू से काट दिया फाइव बाई फोर, फिर फोर को फाइव से वन पॉइंट टू फाइव, तो point one two five, this is the answer. इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं, आसान है, ठीक है। और देखो, energy needed in breaking a drop of radius r into n drops of equal radii, ठीक है। मैंने इस कॉन्सेप्ट में कोई ऑप्शन नहीं रखे, ये समझने वाला कॉन्सेप्ट है, बहुत आसान है। पहली बात, एक जब ड्रॉप छोटी ड्रॉप्स में टूटती है या छोटी ड्रॉप्स बड़ी में कन्वर्ट होती है, ये दो कॉन्सेप्ट्स हैं। कब एनर्जी रिलीज होती है, कब एब्जॉर्ब करता है, पहले तो ये समझना। बड़ी ड्रॉप को जब आप तोड़ते हो आपको क्या लगता है, वॉल्यूम चेंज होती है क्या? नहीं, वॉल्यूम कंजर्व रहती है, मास कंजर्व रहता है। जब बहुत सारी ड्रॉप्स मिलके एक बड़ी ड्रॉप बनती है तो भी वॉल्यूम कंजर्व है, मास कंजर्व है, पर सरफेस एरिया कंजर्व नहीं है, सरफेस एरिया बदलता है, याद रखना। बड़ी ड्रॉप को तोड़ के छोटी ड्रॉप बनाते हो, सरफेस एरिया बढ़ जाता है। छोटी ड्रॉप को जोड़ के बड़ी ड्रॉप बनाते हो, सरफेस एरिया घट जाता है। यानी कि अपने को याद रखना है कि सर अगर एक बड़ा ड्रॉप है, है ना, एक बड़ा ड्रॉप है जिसका रेडियस are है, इसको आप एनर्जी दो, ये एनर्जी का भूखा है, आप इसको जब एनर्जी देते हो, है ना, इसको आप एनर्जी देते हो या फिर आप इस पे कोई वर्क डन करते हो तो इसका सरफेस एरिया बढ़ जाता है, ये छोटी ड्रॉप में टूट जाता है, ये ऐसी छोटी ड्रॉप्स में टूट जाता है। याद रहेगा ये बात, यानी कि ये कैसी है, एंडोथर्मिक टाइप प्रोसेस है, है ना। ये एनर्जी का भूखा है, इसको एनर्जी दोगे बड़ी ड्रॉप को छोटी ड्रॉप में तोड़ सकते हो, इसमें एनर्जी एब्जॉर्ब होगी। छोटी ड्रॉप हमने मान ली कितनी ड्रॉप्स है, मैं मान लेता हूं एन ड्रॉप्स ले लेता हूं।
या नंबर ऑफ ड्रॉप्स का ही तो खेल है ना। मैंने एन नंबर ऑफ ड्रॉप्स ले ली, क्वेश्चन में ये आठ दे सकता है, सोलह दे सकता है, चौसठ दे सकता है, कुछ भी दे सकता है आपको, ठीक है ना। तो मान लो मेरी एन ड्रॉप्स है, सभी का रेडियस बराबर, सबको सेम साइज की ले रहे हैं। क्या वॉल्यूम कंजर्व है? है। क्या सरफेस एरिया कंजर्व है? नहीं जी, सरफेस एरिया बढ़ रहा है। इस प्रोसेस में वॉल्यूम कंजर्व्ड है, मास कंजर्व्ड है, वॉल्यूम एंड मास, क्योंकि डेंसिटी नहीं चेंज हो रही। वॉल्यूम एंड मास क्या है? कंजर्व्ड रहते हैं जब आप एक छोटे वॉल्यूम को, बड़े ड्रॉप को छोटे में ड्रॉप करते हो या फिर छोटे को बड़े में करते हो, बट सरफेस एरिया इंक्रीज करता है यहाँ पे, तभी तो इसने एनर्जी एब्जॉर्ब की है। सरफेस एरिया क्या हो रहा है? छोटी ड्रॉप में कन्वर्ट होने से सरफेस एरिया बढ़ रहा है, यहाँ पे सरफेस एरिया बढ़ जाता है, छोटी छोटी ड्रॉप में हो गया कन्वर्ट, सरफेस एरिया बढ़ गया। जैसे एक बड़ी ऑब्जेक्ट है, आप उसको छोटे छोटे पाउडर में तोड़ दो ना तो सरफेस फैल जाती है, बढ़ जाती है सरफेस, या सरफेस एरिया बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। कितना बढ़ गया है? इसके लिए पहले आपको छोटे आर और बड़े आर में रिलेशन चाहिए। क्या कंजर्व है? वॉल्यूम कंजर्वेशन का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो आप वॉल्यूम कंजर्वेशन को यूज करो ना, तो यहाँ से आपको रिलेशन मिल जाएगा। आप यहाँ से वॉल्यूम कंजर्वेशन को इस्तेमाल करो, वॉल्यूम कंजर्वेशन से क्या मिल जाएगा? बड़े वाले का volume four by three pi capital R cube, sphere का वॉल्यूम आज ही पढ़ाया था। छोटे कितने हैं? एन नंबर है, तो एन इंटू छोटे का, एक छोटे वाले का वॉल्यूम कितना होगा? Four by three R cube. भाई इसका four by three pi R cube, इसका भी सभी को जोड़ दो तो ये आ जाएगा four by three pi, four by three pi cut गया, कैपिटल आर कितना आ जाएगा? आप वन बाई थ्री पावर लोगे तो एन की पावर वन बाई थ्री और यहाँ पे आर, तो आप देख सकते हो जो बड़ा रेडियस है वो इतना आ गया, ठीक है। अब आप initial surface area, final surface area देखो, है ना। अब आपको इनिशियल सरफेस एरिया क्या था? इनिशियल सरफेस एरिया इसका था कितना था? Four pi R square. Sphere का सरफेस एरिया का फॉर्मूला है ये, ठीक है ना, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ये याद रखना है, इसमें कोई डेरिवेशन नहीं है, ये याद रखना है। एक स्फीयर का surface area four pi R square होता है, सर्कल का पाई आर स्क्वायर होता है, स्फीयर का फोर पाई आर स्क्वायर होता है। ये इनिशियल है, इनिशियल मतलब बड़े वाले स्फीयर का। फाइनली कितने स्फीयर हैं? एन है, और एक स्फीयर का कितना होगा? फोर पाई इंटू छोटा रेडियस का स्क्वायर, यही हो जाएगा, है ना। तो आपसे मैं बोलूं डेल्टा ए कितना हो गया, चेंज इन एरिया की अगर हम बात करें तो आप बोलोगे फाइनल माइनस इनिशियल, तो कितना हो जाएगा? माइनस कर दो बेटा, यहाँ से फोर पाई तो कॉमन आ जाएगा, है ना, और यहाँ से आ जाएगा N R square minus R square. मैंने इसमें से इसको माइनस किया है, ठीक है ना, फोर पाई कॉमन आ गया, ये आ गया चेंज इन एरिया आ गया, ठीक है ना। तो सरफेस एनर्जी कितनी हो गई अगर आप ध्यान से देखोगे, सरफेस एनर्जी को आप कैसे डिफाइन कर सकते हो? सरफेस एनर्जी को डिफाइन करते हो जितना आपने वर्क डन किया है, है ना, जितना आपने वर्क डन किया है divided by four pi N R square minus R square. मान लो आपसे वर्क डन पूछे, है ना, सरफेस एनर्जी दे दे, मान लो क्वेश्चन में ये दे दे टी है, तो वर्क डन पूछे तो आप कर सकते हो four pi N R square minus R square into T. ऐसे आप एनर्जी निकाल सकते हो। ये वर्क डन है, या फिर आपसे पूछ सकते हैं कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड है, तो ये एनर्जी आपको रिक्वायर्ड है। यहाँ तक भी छोड़ सकते हो, पर हो सकता है क्वेश्चन में अब आपको स्मॉल are substitute करने के लिए गए, आप वो भी तो कर सकते हो, स्मॉल are की जगह उसकी वैल्यू भी तो डाल सकते हो बेटा। आपको पता है ना स्मॉल are और कैपिटल आर में क्या रिश्ता है, ये है, है ना। आप देख सकते हो यहाँ से हमें मिल चुका है, हमें मिल चुका है जो कैपिटल आर है वो एन की power one by three small R है। तो स्मॉल are किसके बराबर होगा, capital R divided by N की पावर वन बाई थ्री, या फिर एन की पावर आप ऊपर ले जाओ minus one by three R, ऐसे लिख सकते हो। स्क्वायर करना जरा यहाँ से देखो क्या मिल जाएगा, यहाँ से आर स्क्वायर कर दोगे तो दोनों जगह पावर यहाँ पे माइनस वन थी तो माइनस टू बाई थ्री है ना, माइनस वन बाई थ्री तो स्क्वायर करोगे ना तो माइनस टू बाई थ्री और आर स्क्वायर हो जाएगी। दोनों जगह स्क्वायर कर रहा हूँ, पहले यहाँ पावर वन थी, स्क्वायर किया तो आर स्क्वायर हो गया, यहाँ इसका स्क्वायर किया तो power minus two by three, minus one by three into two minus two by three और आर स्क्वायर. ठीक है, यहाँ सब्सिट्यूट कर देंगे, कौन सी बड़ी बात है। यहाँ से आ जाएगा फोर पाई और क्या है एन वैसे का वैसे ये वाला, और आर स्क्वायर की जगह हम डाल सकते हैं एन की power minus two by three और capital R square minus R square into T. देखो मजा आएगा अभी, हम यहाँ से आर स्क्वायर भी कॉमन ले सकते हैं। मैं four pi R square T को भी यहीं लिख देता हूँ, और देखो यहाँ एन की पावर कितनी बन गई सोचो, इस एन की पावर वन है, इसकी माइनस टू बाई थ्री है, तो यहाँ बनेगा एन की power one minus two by three minus one, यानी कि four pi R square T, और one minus two by three कितना हुआ बेटा, एलसीएम ले सकते हैं ना हम, ले सकते हैं ना आराम से, one minus two by three LCM आ जाएगा थ्री, ऊपर आ जाएगा थ्री माइनस टू यानी कि वन बाई थ्री, तो एन की power one by three minus one. ये इसका फाइनल आंसर है। मैंने पूरा सॉल्व करके दिखा दिया आपको। क्वेश्चन में हो सकता है आपको एन दे दे 64, तो 64 की पावर वन बाई थ्री कितना होता है फोर, है ना, ऐसे भी तो क्वेश्चन दे सकता है, है ना। देखो कितना आसान है, हो सकता है ना एन की वैल्यू 64 दे दे, हो सकता है एन आपको 8 दे दे, तो 8 की power one by three, eight का क्यूब रूट टू होता है। ऐसे क्वेश्चंस आपके लिए बना के दे सकता है। सो आप इसके लिए तैयार रहो, ये आसान क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ सकता है। यहाँ पे इसने एनर्जी एब्जॉर्ब की है क्योंकि आपकी बड़ी ड्रॉप छोटी ड्रॉप में टूटी है। यहीं पे अगर वो क्वेश्चन उल्टा कर दे, ज्यादा फर्क नहीं है, छोटी ड्रॉप को कंबाइन करके बड़ी ड्रॉप दे देता है, तो उस केस में इतनी ही एनर्जी वो एब्जॉर्ब करता है, सॉरी रिलीज करता है। एब्जॉर्ब तो अभी इसने किया है ना, छोटी ड्रॉप बड़ी ड्रॉप में बनेगी तो एनर्जी रिलीज होगी, एक्सोथर्मिक प्रोसेस होगी। बड़ी ड्रॉप टूटेगी तो उसको एनर्जी चाहिए होगी, एंडोथर्मिक प्रोसेस होगी।
ठीक है। सो मुझे लगता है आज यहीं तक रखा जाए, ज़्यादा और आगे पढ़ते जाएँगे तो ऊपर से निकलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। सो हम लोग इतना ध्यान रखें कि हमें चीज़ें समझ में भी आए। तो एक बार मैं रिकैप ज़रूर दे देता हूँ। आज देखो हमने मज़ेदार चीज़ें की हैं। आज हम लोगों ने अभी इससे पहले सरफेस एनर्जी के बारे में पढ़ा, बहुत ही मज़ेदार कॉन्सेप्ट है। सरफेस एनर्जी सरफेस टेंशन बराबर है, ये एनर्जी रिक्वायर्ड या फिर work done required to increase in area divided by area, ठीक है, यही कॉन्सेप्ट था। और सरफेस टेंशन के बराबर आ जाता है। हमने ड्रिल वाला क्वेश्चन देखा इसमें, अभी हम इससे रिलेटेड क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में करेंगे, तो घबराना मत कि सर एग्जाम में तो ऐसा मैंने कहीं ऐसा, घबराओ मत, भरोसा है ना टीचर पे, अगले दिन आएगा वो फिर से कराएगा क्वेश्चन, खत्म नहीं हो गया चैप्टर, आएँगे कल भी आएँगे, ठीक है। इससे रिलेटेड और क्वेश्चंस भी करेंगे, ठीक है ना। अभी सरफेस टेंशन शुरू हुआ है, मैंने आपका टर्मिनल वेलोसिटी का पूरा रिलेशन बताया था डिस्टेंस के साथ और टाइम के साथ। जनरल वेलोसिटी है, टर्मिनल वेलोसिटी आ जाती है तो ये कांस्टेंट हो जाती है। तो हमने देखा था ऐसा ग्राफ आएगा, एक्सेलरेशन का ग्राफ भी इंपॉर्टेंट है, ये आ सकते हैं, इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना इसको, ठीक है ना। कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी का टेम्परेचर वेरिएशन गैस के लिए बढ़ता है, लिक्विड्स के लिए घट जाता है, ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया था, है ना। इसके अलावा हम लोगों ने क्वेश्चंस किए थे, जस्ट सिंपल सिंपल क्वेश्चंस किए थे, है ना। सिंपल हम लोगों ने ये पहले जो लास्ट चैप्टर पढ़ा था उससे डिस्कस किया था, फिर हम लोगों ने सिंपल सिंपल क्वेश्चंस किए थे। I think ये तो फिर आसान ही है, है ना। सो यहीं तक रखते हैं आज के इस लेक्चर को। मुझे लगता है कि आज इस लेक्चर के बाद आपको मैं थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ कि क्या-क्या आप घर से रिवाइज कर सकते हो। भाई होमवर्क में मैं आपको क्या दे रहा हूँ, जैसे कि मैं पहले भी कहता आ रहा हूँ, मॉड्यूल स्टार्ट कर सकते हो आप एक्सरसाइज वन, पर उससे भी इंपॉर्टेंट है आप डीपीपी कर लो, ठीक है ना। कुछ नहीं समझ में आता, मॉड्यूल नहीं है सर, मॉड्यूल का कर दो, अरे क्या दिक्कत है, आप डीपीपी करते रहो, डीपीपी करो, क्लास नोट्स करते रहो, बहुत है सफिशिएंट क्वेश्चन है, और सब्जेक्ट को भी तो मेहनत करने दो, ठीक है ना। प्लस अगर आपका मन करे तो एनसीईआरटी के क्वेश्चंस निकालना स्टार्ट कर दो। हालाँकि मैं भी एनसीईआरटी साथ के साथ कराता रहता हूँ, अगर आपको लगे एनसीईआरटी उठाओ, लग जाओ भाई, किसने रोका है आपको, ठीक है ना। देश आजाद है, आप आजाद हो, करो, ठीक है। चलो खत्म करते हैं आज का ये लेक्चर। ये लेक्चर यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद, thank you lecture attend करने के लिए, ठीक है। Okay, bye everyone, take care.